हेलो स्टूडेंट्स, मैं Vikas Agrawal आज डिस्कस करूंगा 27 सितंबर को जो एग्जाम हुआ था jee advanced के दो paper, paper 1 and paper 2, उसको हम डिस्कस करेंगे आज। जो फर्स्ट वीडियो होगा उसमें पेपर 1 डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में paper 2 की बात करेंगे हम लोग। तो स्टार्ट करते हैं आज, आज इसका फर्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, तो ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन। क्या कहता है ये क्वेश्चन? ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पर एक फुटबॉल है, यहाँ पे एक होल है, उस होल में एक फुटबॉल है। क्वेश्चन में कह रहा है कि थीटा की वैल्यू हम लोग इंक्रीज, इस, इस थीटा की वैल्यू इंक्रीज करते जा रहे हैं, तो थीटा मैक्सिमम कितना हो कि नीचे फुटबॉल रोल ना करे, नीचे रोल ना करे, उसके लिए थीटा मैक्सिमम कितना हो। ठीक है, ये टू are they रखा है, रेडियस क्या दे रखी है, कैपिटल आर। तो यहाँ देखें, ये देखो मैंने फिगर बना रखा, एम जी का कंपोनेंट इधर कितना होगा, एम जी साइन थीटा, इधर कितना होगा, M G cos theta. Contact यहाँ भी है, कॉन्टैक्ट यहाँ भी है, तो यहाँ भी नॉर्मल फोर्स आएगा, यहाँ भी नॉर्मल फोर्स आना चाहिए। लेकिन अगर थीटा मैक्सिमम है, हल्का सा भी थीटा बढ़ाएंगे तो ये रोल कर जाएगा। इसका मतलब कि जब थीटा मैक्सिमम होगा तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट छूट चुका होगा, तो यहाँ का नॉर्मल जो है वो कितना हो चुका होगा, जीरो। सारा का सारा कॉन्टैक्ट यहाँ पे होगा, सारा का सारा नॉर्मल यहाँ से पास करेगा, सारा का सारा नॉर्मल जो है वो यहाँ से पास करेगा। ठीक है, तो एक काम करते हैं, इस पॉइंट ए के अबाउट मैं नेट टॉर्क ऑब्वियसली रोल नहीं कर रहा, तो पॉइंट ए के अबाउट मैं नेट टॉर्क क्या कर रहा हूँ, जीरो, नेट टॉर्क जीरो करते हैं। तो इस पॉइंट ए के अबाउट इस नॉर्मल फोर्स से कारण टॉर्क क्या होगा, जीरो। यहाँ पे जो ऑब्वियसली तो पॉइंट ए के अबाउट नॉर्मल फोर्स के कारण से टॉर्क होगा वो कितना होगा, जीरो होगा। एम जी साइन थीटा के कारण टॉर्क कितना होगा, एम जी साइन थीटा के कारण से टॉर्क क्या होगा, M G sine theta into ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखो कितना होगा, तुम यहाँ देख सकते हो कि कितना है, टू are, तो ये कितना हो गया आर, तो ये डिस्टेंस कितना हुआ आर, और ये डिस्टेंस कितना है कैपिटल आर रेडियस, तो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा under root R square minus R square. तो इस तरह से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या हो गया under root R square minus R square, ये हो गया इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो एक क्लॉकवाइज टॉर्क है, अगर नेट टॉर्क जीरो है तो जितना टॉर्क क्लॉकवाइज होगा उतना ही एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो एम जी कॉस थीटा का टॉर्क कितना होगा, M G cos theta into ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है वो सिर्फ ये होगा जिसकी वैल्यू स्मॉल are है, और दोनों इक्वल होंगे तभी तो नेट टॉर्क कितना होगा जीरो। तो यहाँ से M G M G cancel हुआ, tan theta is equals to R upon under root R square minus R square हुआ, और टेन थीटा पता है तो टेन थीटा से हम साइन थीटा निकाल लेंगे, तो साइन थीटा जब निकालोगे तो उसकी वैल्यू क्या होगी आर अपॉन are. तो इस क्वेश्चन का answer sine theta is equals to R upon R आ गया, ऑप्शन ए सही है। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था। इस तरह से हमने पॉइंट ए के अबाउट नेट टॉर्क जीरो किया, ये हमारा आंसर आया।
ठीक है, अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखें नेक्स्ट, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। यहाँ पे देखें कि यहाँ पर एक नीचे एक डिस्क है, नीचे ये यहाँ पर एक डिस्क है, एल्युमिनियम की डिस्क है, और ये नॉन मैग्नेटिक है। नॉन मैग्नेटिक मतलब है, मतलब मैग्नेट और इस एल्युमिनियम के डिस्क के बीच में, मतलब मैग्नेट इसको मैग्नेटिक प्रॉपर्टी के कारण से इसको अट्रैक्ट नहीं करेगा, ये मैग्नेट इसको अट्रैक्ट नहीं करेगा अगर ये रुका हुआ है। अगर ये मैग्नेट रुका हुआ है तो इसको ये अट्रैक्ट नहीं करेगा क्योंकि ये मैग्नेटिक मटेरियल नहीं है। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि इस, इस मैग्नेट को हमने रोटेट किया, इस मैग्नेट को हम लोग रोटेट कर रहे हैं इस तरह से। अब इस मैग्नेट को हम रोटेट करेंगे, लेट से जिस डायरेक्शन में हमने रोटेट किया तो ये जो एल्युमिनियम है क्या वो रुका रहेगा कि वो भी रोटेट करेगा? अगर एल्युमिनियम रोटेट करेगा तो किस डायरेक्शन में रोटेट करेगा, सेम डायरेक्शन में रोटेट करेगा कि अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करेगा, ये हमें समझना है। ठीक है, तो देखते हैं इस क्वेश्चन को हम लोग। यहाँ पर देखो, हमें पता है कि मैग्नेट से जो है वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलेंगी। इस मैग्नेट से कुछ इस टाइप से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलेंगी। ठीक, तो इसका मतलब कि इस एल्युमिनियम जो कि कंडक्टर है इससे मैग्नेटिक फ्लक्स पास कर रहा, इस एल्युमिनियम के इतने हिस्से से, एल्युमिनियम के इतने हिस्से से मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो पास कर रहा। अब जब ये मैग्नेट को हम लोग रोटेट, लेट से ऐसे हमने रोटेट कराया मैग्नेट को, तो इसका मतलब मैग्नेट इस पोर्शन से दूर जाएगा। जब मैग्नेट इस पोर्शन से दूर जाएगा मतलब इस पोर्शन का मैग्नेटिक फ्लक्स घटेगा, और जब किसी कंडक्टिंग प्लेट से मैग्नेटिक फ्लक्स घटता है तो उसके अंदर क्या पैदा होती है, इंड्यूस्ड करंट। उस इंड्यूस्ड करंट को हम लोग एडी करंट बोलते हैं, एडी करंट बोलते हैं। तो यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर इतने पोर्शन में मान लो इस, आ, इस प्लेट के इतने पोर्शन से जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो घटने वाला है। अगर ये मैग्नेट यहाँ से निकलने वाला है, मतलब दूर जाने वाला है, तो इतने पोर्शन से मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो डिक्रीज करने वाला है, और फ्लक्स घटेगा तो इसके अंदर इंड्यूस करंट पैदा होगी। अब बताओ इंड्यूस करंट जो है वो इंड्यूस करंट इस तरह से पैदा होगी कि ये मैग्नेटिक फ्लक्स को बढ़ाना चाहेगी कि घटाना चाहेगी? बिल्कुल सही, बढ़ाना चाहेगी। क्यों? क्योंकि ये मैग्नेट दूर जा रहा है तो यहाँ का फ्लक्स घट रहा है, तो घटने का जो अपोज होगा लेंज लॉ से वो बढ़ाना चाहेगा, और बढ़ाना चाहेगा इसका मतलब इसके अंदर जो इंड्यूस करंट पैदा होगी, इसके अंदर जो इंड्यूस्ड करंट पैदा होगी वो शायद इस डायरेक्शन में पैदा हो। तुम ऐसा फील कर सकते हो कि जो इंड्यूस करंट होगी वो कुछ इस डायरेक्शन में, ये हमारी इंड्यूस करंट इस डायरेक्शन में आई आएगी। तो देखो इस इंड्यूस करंट के कारण से जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो भी क्या होगी, डाउनवर्ड। क्लियर हो गया? मैग्नेट की जो मैग्नेटिक फील्ड थी वो तो डाउनवर्ड थी ही, मैग्नेट यहाँ से दूर जाने वाला है तो यहाँ पे फ्लक्स घटने वाला है, तो लेंज लॉ से घटने के अपोज का जो इंड्यूस करंट होगी वो बढ़ाना चाहेगी, तो इंड्यूस करंट का डायरेक्शन कुछ इस टाइप से होगा, इस टाइप से होगा, जिससे कि इंड्यूस करंट की भी मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, सेम।
तो अब इंड्यूस करंट अगर ऐसे है तो कोई भी करंट कैरिंग क्लोज लूप क्या होता है, अपने आप में एक मैग्नेटिक डायपोल। तो ये इंड्यूस करंट भी अपने आप में एक, ये इंड्यूस करंट भी अपने आप में एक मैग्नेटिक डायपोल पैदा करेगा। तो इस मैग्नेटिक डायपोल जो होगा उसका डायपोल मोमेंट किधर होगा, इस मैग्नेटिक डायपोल का डायपोल मोमेंट किधर होगा, नीचे। तो नॉर्थ किधर हुआ, नीचे, और साउथ किधर हुआ, ऊपर। तो अब इसके ऊपर जो मैग्नेट रखा है, मैग्नेट का ये साउथ है और नॉर्थ है, तो नॉर्थ और साउथ में क्या होगा, अट्रैक्शन। अट्रैक्शन होगा। इसका मतलब कि अट्रैक्शन होने का मतलब कि अगर ये क्लॉकवाइज घूम रहा है तो अगर, अगर ये मैग्नेट क्लॉकवाइज घूम रहा तो ये प्लेट भी क्लॉकवाइज घूमेगी, अगर ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा तो ये प्लेट भी एंटी क्लॉकवाइज घूमेगी। ठीक है, तो क्या होता है इसका आंसर? यहाँ पे देख question number two, rotate in the direction of opposite, नहीं। Rotate in the same direction as the direction of magnet's motion, बिल्कुल बिल्कुल होगा। ठीक है, not rotate नहीं, तो ये हो गया इसका आंसर। समझ में आया? मैं एक बार फिर से फटाफट बता देता हूँ। ये मैग्नेट दूर जाएगा तो फ्लक्स घटेगा, तो लेंज लॉ के कारण से जो एडी करंट, जो इंड्यूस करंट पैदा होगी वो ऐसी होगी डायरेक्शन कि वो फ्लक्स को बढ़ाना चाहेगा। फ्लक्स को बढ़ाने के लिए मैग्नेट का फ्लक्स नीचे है तो इंड्यूस करंट का फ्लक्स भी क्या होगा, नीचे। तो इंड्यूस करंट ऐसे हुई, इंड्यूस करंट ऐसे हुई, तो उस, वो इंड्यूस करंट एक डायपोल है, उस डायपोल का नॉर्थ किधर होगा, नीचे, साउथ किधर होगा, ऊपर, तो इनके बीच में अट्रैक्शन होगा। तो अगर ये मैग्नेट जिस डायरेक्शन में घूम रहा, एल्युमिनियम भी उसी डायरेक्शन में घूमेगी। तो ये रहा, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री अच्छा क्वेश्चन है। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर थ्री कि यहाँ पर ये एक बॉडी है, ठीक है, ये एक बॉडी है, इसको, इसको अगर इधर से देखें तो उसका व्यू जो है वो ऐसा आएगा, कह सकते हैं कि ये क्रॉस सेक्शनल व्यू है। तो इसके ऊपर, इस पोर्शन के ऊपर एक प्लेट है, ठीक है, ठीक है, इसके ऊपर एक प्लेट है, एक मीटर स्केल है, मीटर स्केल है, ठीक। तो ये हमारा ग्राउंड है, इस ग्राउंड के ऊपर ये मीटर स्केल है। मीटर स्केल कहाँ पे है, इस, इस पोर्शन पे ही टच कर रहा है यहाँ पे। और क्वेश्चन में कह रहा है कहीं कोई स्लिपिंग नहीं हो रही है, स्लिपिंग नहीं हो रही मतलब यहाँ भी क्या हो रही होगी, प्योर रोलिंग। ठीक है, यहाँ भी स्लिपिंग नहीं है और यहाँ भी स्लिपिंग नहीं है। अगर स्लिपिंग नहीं है तो क्वेश्चन कह रहा है कि अगर रोलर, रोलर अगर 50 सेंटीमीटर मूव किया, यहाँ पे ये मीटर, मीटर स्केल भी मूव कर रहा और ये रोलर भी मूव कर रहा, अगर रोलर 50 सेंटीमीटर मूव किया तो 50 सेंटीमीटर मूव करने के बाद इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा ये पूछा है। ठीक है, क्वेश्चन में कह रहा है यहाँ भी प्योर रोलिंग, यहाँ भी स्लिपिंग नहीं, यहाँ भी स्लिपिंग नहीं, तो बॉडी प्योर रोलिंग कर रही। रोलर 50 सेंटीमीटर मूव किया तो पूछा कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। ठीक है, तो चलो इसको मैं सॉल्व करता हूँ कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। थोड़ा सा इस, इस फिगर को मैं बड़ा कर दूँ। ठीक है, हम्म तो ये हमारा ग्राउंड है, ठीक। माना कि माना कि इसकी वेलोसिटी जो है, रोलर के सेंटर की वेलोसिटी कितनी है, we. Roller का डिस्प्लेसमेंट मतलब होता है रोलर के सेंटर का डिस्प्लेसमेंट, तो इसकी वेलोसिटी क्या है, we, pure rolling है, ये ओमेगा है, तो ऑब्वियसली जो v equal to होगा वो आर ओमेगा होगा। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में गिवन है कि जो, आ, ये यहाँ से यहाँ तक का, सॉरी यहाँ से यहाँ तक का डायमीटर जो है वो ट्वेंटी है, ट्वेंटी डायमीटर है, और यहाँ से यहाँ तक का जो डायमीटर है वो टेन सेंटीमीटर है, वो टेन सेंटीमीटर है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर इस रेडियस को मैं कैपिटल आर कहता हूँ, अगर ये रेडियस कैपिटल आर है तो ये जो रेडियस है वो क्या होगी, R by two, R by two, ठीक है, रेडियस आर बाई टू। हाँ, तो यहाँ पर देखो तुम, तो मैं कह रहा था कि v equals to हमारा यहाँ पे प्योर रोलिंग है, तो v equals to क्या होगा, r omega, v equal to r omega होगा, ठीक है। अगर मैं इस पॉइंट की देखूं कि इस पॉइंट की वेलोसिटी कितनी होगी, इस पॉइंट की वेलोसिटी, ठीक है, तो ट्रांसलेटरी कहता है अगर हम एक्सिस में सेंटर से पास कराऊं तो ट्रांसलेटरी कहता है कि इस पॉइंट की वेलोसिटी क्या होगी, v, और रोटेशन कहता है कि इस पॉइंट की वेलोसिटी क्या होगी, आर बाई टू ओमेगा। तो इस, इस पॉइंट की वेलोसिटी, मान लो इस पॉइंट का नाम मैं पॉइंट ए बोलूँ, तो पॉइंट ए की जो प्योर रोलिंग है तो v equal to r omega होगा, यही चीज़, और पॉइंट ए की जो वेलोसिटी होगी वो मैंने क्या लिख दिया, v plus r by two omega, v plus r by two omega, और r omega equal to v, तो ये आंसर कितना हो गया, थ्री we by two. तो क्लियर हो गया कि अगर रोलर के सेंटर की वेलोसिटी है तो पॉइंट ए जहां पे स्केल टच कर रहा है उसकी वेलोसिटी कितनी हुई, थ्री we by two. Velocity अगर, और अगर पॉइंट ए की velocity three v by two है तो जो स्केल है उस स्केल की वेलोसिटी भी कितनी होगी, स्केल की वेलोसिटी भी थ्री we by two होगी, क्योंकि पॉइंट ए और स्केल के बीच में स्लिपिंग नहीं, दो पॉइंट के बीच में अगर स्लिपिंग नहीं तो दोनों पॉइंट की वेलोसिटी क्या होगी, सेम। तो पॉइंट ए की वेलोसिटी और स्केल की वेलोसिटी क्या होगी, सेम। तो ये हमारा v plus r by two omega था, तो पॉइंट ए की velocity three v by two हुई, तो ये v, ये थ्री we by two, तो इसके कंपेयर में इसकी वेलोसिटी वन पॉइंट फाइव टाइम्स है और वेलोसिटी वन पॉइंट फाइव टाइम्स, तो जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो भी वन पॉइंट फाइव टाइम्स होगा। तो अगर सेंटर का, तो क्लियर होता है कि अगर सेंटर का डिस्प्लेसमेंट फिफ्टी सेंट-, फिफ्टी सेंटीमीटर है तो पॉइंट ए का जो डिस्प्लेसमेंट होगा, मतलब कि इस स्केल का, इस स्केल का जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो भी वन पॉइंट फाइव टाइम्स होगा, मतलब वो कितना होगा, सेवेंटी फाइव सेंट-, सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर होगा। मतलब कि एंड ए, एंड ए 75 सेंटीमीटर आगे गया और ये 50 सेंटीमीटर आगे गया, मतलब कि ये वाला, अ, इस मीटर स्केल का राइट वाला एंड, राइट वाला एंड सेंटर यहाँ पहुंच गया और राइट वाला एंड यहाँ पहुंच गया, तो स्केल का राइट वाला एंड सेंटर से कितना राइट हुआ, 25 सेंटीमीटर राइट हुआ। स्केल का राइट वाला एंड इस रोलर के सेंटर से 25 सेंटीमीटर राइट हुआ, 25 सेंटीमीटर राइट हुआ। ये देख लो आप लोग को ये क्लियर हो रहा होगा आप लोग को इस तरह से। तो अब देखें हम लोग, तो अभी मैंने क्या कहा था, तो देखिए इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हुआ और आंसर हमारा क्या होगा, सेंटर से 25 सेंटीमीटर राइट, सेंटर से 25 सेंटीमीटर राइट जो होगा वो राइट एंड। तो यहाँ पर देखो ये 50, ये 50 सेंटीमीटर है, तो ये ऑप्शन गलत हुआ, ये ऑप्शन गलत हुआ, ठीक है। इसकी बात करूं, ये 75 सेंटीमीटर राइट है, ये गलत हुआ, ये 100 सेंटीमीटर राइट है, ये गलत हुआ, और ये कितना राइट 25 सेंटीमीटर, ये सही हुआ। बी सही है, लेकिन जल्दबाजी में आप लोग सी कर सकते हो ये सोचते हुए कि आपको लगेगा कि अरे स्केल का तो डिस्प्लेसमेंट 75 सेंटीमीटर है और स्केल का डिस्प्लेसमेंट 75 सेंटीमीटर और ये 75 सेंटीमीटर, तुम सोचो कि आंसर ये है, जबकि ये नहीं है भाई। स्केल का भी तो, स्केल का डिस्प्लेसमेंट 75 सेंटीमीटर है तो साथ साथ सेंटर का भी तो कितना है 50, तो सेंटर के कंपेयर में कितना राइट हुआ, सिर्फ 25 सेंटीमीटर राइट हुआ, तो सेंटर कंपेयर में सिर्फ 25 सेंटीमीटर राइट हुआ। ये हमारा आंसर। इस तरह से हमने इसको सॉल्व किया। क्लियर हो गया, सिंपल सा क्वेश्चन। बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। देखिए इस क्वेश्चन में कहता है कि ये इस वक्त एक सर्कुलर पूल, सर्कुलर लूप है और इसका प्लेन जो है वो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है, और ये एक कैपेसिटर है, ये यहाँ पर एक कैपेसिटर है और, और इस कैपेसिटर पे जो चार्ज दिया है वो क्यू दे रखा है, इस कैपेसिटर पे जो चार्ज है वो क्यू दे रखा है। अब ये कह रहा है कि जब हमने स्विच क्लोज किया, स्विच क्लोज किया तो कैपेसिटर जो है वो डिस्चार्ज हो गया और बहुत कम टाइम में कैपेसिटर डिस्चार्ज हो गया। और लास्ट में ये भी कह रहा है लास्ट में कि उतने टाइम में, जितने टाइम में कैपेसिटर डिस्चार्ज हो रहा है, हम लोग ये मानेंगे कि उतने टाइम के अंदर ये जो लूप है वो रोटेट नहीं कर रहा है, लूप रोटेट नहीं कर रहा है। ऐसा दिया भी हुआ है क्वेश्चन में। स्विच क्लोज करेंगे, कैपेसिटर डिस्चार्ज होगा, डिस्चार्ज होने का टाइम इंटरवल नेग्लिजिबल है और उस नेग्लिजिबल टाइम में ये रोटेट नहीं किया, उसके बाद रोटेट करेगा हो सकता है, लेकिन उस नेग्लिजिबल टाइम में रोटेट नहीं किया। ठीक है, तो चलो ये डिस्चार्ज हो गया। ठीक, उस नेग्लिजिबल टाइम में, उस नेग्लिजिबल टाइम में जो बहुत कम टाइम लगा, कुछ ना कुछ टाइम होगा, मान लो टाइम जो है वो जो भी टाइम है वो टाइम टी है, डिस्चार्ज होने में टाइम टी लगा जो कि वेरी वेरी स्मॉल है, डिस्चार्ज होने में टाइम टी लगा जो कि बहुत ही कम है, बहुत कम है, और इस इतने देर में इसने रोटेट करना स्टार्ट नहीं किया, इसके बाद इसने रोटेट करना स्टार्ट किया। ठीक है, तो ये डिस्चार्ज होगा और जब डिस्चार्ज होगा तो लेट्स से इसके अंदर करंट डेवलप हुई, तो ये करंट है भाई, डिस्चार्ज होगा तो करंट है, तो क्या बन गया, करंट कैरिंग क्लोज लूप। और करंट कैरिंग क्लोज लूप क्या होता है, मैग्नेटिक डायपोल। ये एक मैग्नेटिक डायपोल है, इसका डायपोल मोमेंट किधर होगा, आउटवर्ड, और डायपोल मोमेंट की वैल्यू क्या होगी, I into area, I into area, area कितना है, पाई आर स्क्वायर, आर क्या होगा, इस कॉइल की रेडियस। तो डायपोल मोमेंट हो गया ये I M into I into pi R square, ये हो गया इसका डायपोल मोमेंट। ठीक है, और इसमें नंबर ऑफ टर्न्स क्या दे रखे हैं, एन, तो डायपोल मोमेंट जो होगा वो एन से भी तो मल्टीप्लाई करेंगे, डायपोल मोमेंट होता है N I A, N I A, ये डायपोल मोमेंट हो गया।
ठीक है। अब इस करंट के कारण से या डायपोल मोमेंट आया, और डायपोल मोमेंट अगर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो उस पर क्या आता है, टॉर्क। टॉर्क की वैल्यू क्या होती है, एम बी साइन थीटा, और M B sine theta, theta की वैल्यू क्लियर दिख रहा है कि थीटा की वैल्यू जो है वो 90 है, थीटा की वैल्यू यहाँ पे 90 है, तो क्योंकि डायपोल मोमेंट किधर है, आउटवर्ड, और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जो है वो किधर है, राइट। ये टॉर्क आ गया। अब इस टॉर्क के कारण से, इस टॉर्क के कारण से इस पे जो एंगुलर इंपल्स आएगा, तो एंगुलर इंपल्स निकालते हैं, तो जो एंगुलर इंपल्स निकालने के लिए टॉर्क को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे, कहाँ से कहाँ तक, जितनी देर तक करंट है, और करंट कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से लेकर टी तक। वो अलग बात है कि टी भी बहुत कम है, ये टी भी क्या है, बहुत कम। तो टॉर्क आया, इस टॉर्क को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर देंगे, तो इतने टाइम के अंदर, इतने टाइम के अंदर मतलब जितनी देर में डिस्चार्ज हो रहा है उतनी देर के लिए, जितनी देर में डिस्चार्ज हो रहा है उतनी देर के लिए करंट होगी, उतनी देर के लिए हमने क्या निकाल लिया, एंगुलर इंपल्स। और जो एंगुलर इंपल्स होगा वो क्या होगा, change in angular momentum. Angular impulse होता है चेंज इन एंगुलर मोमेंटम, ठीक है। तो अब यहां पर देखें तो delta L, change in angular momentum क्या होगा, final angular momentum minus initial angular momentum. ये स्टार्टिंग में रुका हुआ था तो इसका जो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम है वो कितना होगा, जीरो। उसका इनिशियल एंगुलर मोमेंटम जीरो होगा। और टॉर्क को टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करें, जब इंटीग्रेट करोगे तो इंटीग्रेशन में एन बाहर आएगा, पाई बाहर आएगा, आर स्क्वायर बाहर आएगा, बी not बाहर आएगा, अंदर क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ अंदर क्या बचेगा, आई। तो यहाँ पे इंटीग्रेशन में जो बचेगा वो क्या बचेगा, इंटीग्रल I D T. जब तुम इसको इंटीग्रेट करोगे तो यहाँ पे टॉर्क में सब कुछ बाहर निकल जाएगा, आई बचेगा और डी टी बचेगा, और I D T जो होगा वो क्या होगा, जीरो से टी तक, ये क्या होगा, total charge flow, total charge का फ्लो। और टोटल चार्ज फ्लो डिस्चार्ज होने के लिए टोटल चार्ज का फ्लो कितना होगा, क्यू। तो इसकी वैल्यू जो होगी वो कितनी होगी, क्यू, इसकी वैल्यू क्यू होगी। बस ये आ गया एक रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया। देखें, अच्छा एक रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या रखोगे तुम, जल्दी बताओ, एक, एक रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया तुम क्या रखोगे, एम आर स्क्वायर रखोगे कि M R square by two रखोगे? हाँ, तो एक रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया तुम क्या रखोगे, यहाँ पे देखें टॉर्क इधर है outward M, M cross B, sorry sorry M किधर है, outward, M outward, M cross B, torque, torque का डायरेक्शन ऊपर आया, टॉर्क का डायरेक्शन ऊपर आया, और एक्सिस ऑफ रोटेशन जो है वो टॉर्क के डायरेक्शन के पैरेलल होता है, एक्सिस ऑफ रोटेशन टॉर्क के डायरेक्शन के पैरेलल होता है। तो यहां पर एम क्रॉस बी, टॉर्क किधर आया, ऊपर, तो एक्सिस जो होगी वो डायमीटर के अलोंग होगी, एक्सिस डायमीटर के अलोंग होगी, एक्सिस इस रिंग के परपेंडिकुलर नहीं होगी, एक्सिस डायमीटर के अलोंग होगी, और डायमीटर के अलोंग जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो M R square by two होता है। तो बस यहां भी एक गलती होने की चांसेज हैं कि आप लोग जल्दबाजी में मोमेंट ऑफ इनर्शिया रिंग का सोचते हुए रिंग का तुम moment of inertia M R square by two की बजाय एम आर स्क्वायर लिख दोगे तो वो गड़बड़ हो जाएगा, समझ रहे ना, क्योंकि टॉर्क जो आया वो इसके टॉर्क इधर आया और एक्सिस टॉर्क के पैरेलल होता है, तो एक्सिस जो है वो डायमीटर से ही पास करेगा, एक्सिस डायमीटर से पास करेगा, ठीक है।
ओके, तुम कहोगे कि एक्सिस फिर यहाँ से पास क्यों नहीं करेगा? इसलिए नहीं करेगा क्योंकि ये, ये जो लूप है वो कहीं से हिंज्ड नहीं है। लूप अगर हिंज नहीं हो तो एक्सिस सेंटर ऑफ मास से पास करता है। ये लूप हिंज नहीं तो एक्सिस सेंटर ऑफ मास से पास करेगा और डायमीटर के अलोंग होगा तो moment of inertia M R square by two होगा। सॉल्व किया तो यहाँ पर पाई, यहाँ पे बहुत कुछ कैंसिल हो गया, आंसर कितना आ गया two N R square B naught Q upon M. ये आ गई इसकी एंगुलर वेलोसिटी, ये इसका एंगुलर वेलोसिटी आ गई, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसका ये एंगुलर वेलोसिटी निकाल ली। और मैं तो ऐसे ही बता दे रहा हूँ, ऑब्वियसली इस क्वेश्चन में सिर्फ क्या पूछा, एंगुलर मोमेंटम। एंगुलर मोमेंटम का तुम्हारा आंसर यही हो जाएगा। हमारा जो इस क्वेश्चन का आंसर तो ये हुआ, लेकिन बस आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था M R square by two, इसलिए मैंने यहाँ पे बता दिया। क्वेश्चन में तो एंगुलर मोमेंटम पूछा है, ओमेगा नहीं पूछा है, तो एंगुलर मोमेंटम तो यहीं से आ गया, ये हमारा आंसर हो गया N pi R square B naught into Q. लेकिन आपका बस और कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए कि अगर ओमेगा पूछता तो फिर आई हम लोग एम आर स्क्वायर की बजाय M R square by two लिखते तो ये हमारा आंसर होता। तो इस तरह से ये आ गया हमारा एंगुलर मोमेंटम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आंसर बी हो गया ये। ये रहा अगला क्वेश्चन, देखें क्या है ये क्वेश्चन हमारा। क्वेश्चन में कह रहा है, इसको हम लोग दो तीन तरीके से सॉल्व कर सकते, दो तीन तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि ये ग्लास की प्लेट है और यहाँ देखो तुम, यहाँ थिकनेस क्या है ज़्यादा, यहाँ थिकनेस क्या है कम, यहाँ थिकनेस क्या है ज़्यादा, और यहाँ पे लाइट आ रही है। तो इस ग्लास से गुजरने के बाद जो वेव फ्रंट बनेगा उस वेव फ्रंट का शेप कैसा होगा, वेव फ्रंट का शेप कैसा होगा, तो इसको कई तरीके से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। एक तरीका ये है ऑप्टिकल पाथ लेके सॉल्व करें। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर तुम देखो वेव फ्रंट का मतलब उसके हर एक पॉइंट का फेज, उसके हर एक पॉइंट का फेज क्या होना चाहिए, सेम। उसके हर एक पॉइंट का जो फेज है वो सेम होना चाहिए, ठीक। तो यहाँ पर देखो ये पॉइंट, इस पॉइंट की लेंथ सबसे ज़्यादा है, इसकी लेंथ कम है, थिकनेस, ग्लास थिकनेस यहाँ कम, यहाँ ज़्यादा, यहाँ तो बहुत कम, यहाँ ज़्यादा, यहाँ थोड़ी सी कम, ठीक है। तो यहाँ पर लेंथ ज़्यादा है तो ऑब्वियसली यहाँ पर ऑप्टिकल पाथ जो होगा वो ज़्यादा होगा, यहाँ पर ऑप्टिकल पाथ ज़्यादा होगा। तो इस पॉइंट का इसके कंपेयर में, इस पॉइंट और इस पॉइंट की बात करें, थोड़ा सा फिगर में चौका हो तो बड़ा करके दिखा दूं। इस पॉइंट वन और टू की तुलना करें तो वन और टू का ज्योमेट्रिकल पाथ तो बराबर है, लेकिन ऑप्टिकल पाथ बराबर नहीं, क्योंकि ये ज़्यादा ग्लास से गुजर रहा। अगर मैं इसकी, इसकी थिकनेस टी वन कहूँ और इसकी थिकनेस टी टू कहूँ तो इसका ऑप्टिकल पाथ जो होगा वो म्यू टी वन होगा और इसका जो ऑप्टिकल पाथ होगा वो mu T two plus T one minus T two होगा। अरे भाई ये कितना लिखा, ये मैंने क्या लिखा टी वन, तो ये भी कितना होगा टी वन।
और ये कितना होगा टी टू, तो इसका ऑप्टिकल पाथ कितना हुआ म्यू टी टू, और ये कितना हुआ T one minus T two, ठीक है। तो बात एकदम सिंपल सी दिख रही है कि ऑप्टिकल पाथ जो है होता है वो म्यू इंटू टी होता है, अगर वो म्यू से गुजर रहा है तो ये तो पूरा का पूरा लेंथ म्यू से गुजर रहा और ये कुछ म्यू से गुजर रहा और कुछ एयर से गुजर रहा, तो वन के कंपेयर में टू का ऑप्टिकल पाथ क्या है, कम, टू का ऑप्टिकल पाथ कम है। तो पाथ बराबर करने के लिए मैं इस पॉइंट पे गया, अगर मैं टू की बजाय टू की बजाय अगर मैं इस पॉइंट पे चला जाऊं तो अब क्या इस, अब मैं, चलो इस पॉइंट को मैं टू बोल रहा हूं, टू, अब वन और टू का, वन और टू का क्या ऑप्टिकल पाथ बराबर हो सकता है क्या? बिल्कुल। इसको फायदा किसका है, म्यू का, इसको फायदा किसका है, लेंथ का। तो हमने क्या देखा था, इस पॉइंट को मैं थ्री कहूँ तो वन और थ्री का तो ऑप्टिकल पाथ बराबर नहीं था, लेकिन वन और टू का तो ऑप्टिकल पाथ बराबर होने की गुंजाइश होती है। समझ गए, क्योंकि यहाँ पर म्यू कम है तो लेंथ हमने ज़्यादा बढ़ा दिया, ठीक। तो ऐसे ही तो ये वन ये टू, इसको मैं बोलूँ थ्री, जैसा वन है वैसा थ्री है, तो वन टू थ्री, ऐसे यहाँ पर ये फोर ये फाइव, ठीक है। यहाँ देखो इसके कंपेयर में यहाँ थिकनेस कम है तो लेंथ ज़्यादा कर दी, इसके कंपेयर में यहाँ थिकनेस कम है तो लेंथ ज़्यादा कर दी। अब तुम देखो पॉइंट वन का, पॉइंट फोर का, पॉइंट टू का, पॉइंट थ्री का, पॉइंट फाइव का हमने ऑप्टिकल पाथ बराबर कर दिया, और ऑप्टिकल पाथ बराबर कर दिया तो पहले से यहाँ पे सबके सब सेम फेज में थे, और one four two three five का पाथ सेम है ऑप्टिकल पाथ, तो one four two three five same phase में होंगे, तो इनको इन पॉइंट्स को मिला देंगे, इन पॉइंट्स को मिला देंगे तो हमें वेव फ्रंट मिल जाएगा। तो वेव फ्रंट जो है वो कुछ इस टाइप से आएगा, वेव फ्रंट कुछ इस टाइप से मिलेगा। समझ गए, ये रहा हमारा वेव फ्रंट। तो आंसर क्या हो गया, ए। क्लियर हुआ? एक बार मैं फिर से हल्का सा बस रिपीट कर दे रहा हूँ कि हमें ऑप्टिकल पाथ बराबर करना है, तो ऑप्टिकल पाथ बराबर करने के लिए इस लाइट की तुलना में हमें थोड़ा एक्स्ट्रा बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे म्यू कम है तो लेंथ बढ़ानी पड़ेगी। तो वन और टू का ऑप्टिकल पाथ जो है वो बराबर होगा, फोर वन टू थ्री five का बराबर होगा, इनको मिला देंगे तो जो मिलेगा वही वेव फ्रंट होगा। एक तरीका तो ये हुआ, और एक तरीका ये हुआ समझने का। हाँ, तो ये हो गया। अब मैं बात करूंगा इस क्वेश्चन के सेकंड मेथड को। सेकंड मेथड क्या है, ये एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह है, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ये प्लेनो कॉन्केव लेंस और ये प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। तो ये लेंस क्या हुआ, कन्वर्जिंग और ये डाइवर्जिंग और ये कन्वर्जिंग। आपको पता होना चाहिए कि अगर लाइट रेज ऐसे कन्वर्जिंग हो, कन्वर्जिंग, तो इस केस में जो वेव फ्रंट आएगा वो कुछ इस टाइप से वेव फ्रंट आएगा, वेव फ्रंट। अगर लाइट रेज जो है वो डाइवर्जिंग हो, डाइवर्जिंग लाइट रे हो, तो उस केस में जो वेव फ्रंट आएगा वो ऐसा आएगा कि वेव फ्रंट लाइट्स के क्या होगा, परपेंडिकुलर। तो यहाँ पे लाइट रे जो है, यहाँ पे आके लाइट रे जो है वो कन्वर्ज हो रही, यहाँ पे लाइट रेज जो है वो कन्वर्ज हो रही, यहाँ पे लाइट रे जो होंगी वो डाइवर्ज करेंगी, और यहाँ भी लाइट रे जो है वो कन्वर्ज करेंगे, converging lens, diverging lens, converging lens. तो यहाँ का जो वेव फ्रंट आएगा वो कुछ ऐसा आएगा, यहाँ वेव फ्रंट जो आएगा वो कुछ इस टाइप से। देखो कन्वर्जिंग है तो वेव फ्रंट ऐसा हुआ, डाइवर्जिंग है तो वेव फ्रंट ऐसा हुआ, फिर कन्वर्जिंग है तो फिर वेव फ्रंट ऐसा हुआ। तो हमारा ऑप्शन किससे मैच कर रहा, ए से मैच कर रहा। तो इस तरह से भी हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। ठीक है, ये हो गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। हाँ, तो यहाँ पे देखो, देखें इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि एक ये ट्यूब है, ये एक ओपन ट्यूब है, ठीक। पहले इसके अंदर, पहले इसके अंदर सिर्फ वाटर था जिसकी डेंसिटी इतनी थी, ठीक है, and the water level stands at 2.229 metre from the bottom. मतलब, मतलब कि जब ये लिक्विड नहीं थी, जब ये दूसरी लिक्विड नहीं थी, तो ऑब्वियसली इस वाटर का लेवल लेफ्ट में और इस वाटर का लेवल राइट में क्या होगा, बराबर। ठीक है, इधर इधर बराबर होगा, और जो लेवल था वो कितना था, 0.29 मीटर। ये 0.29 मीटर नहीं है, अगर मैं इसको यहाँ से बाहर निकाल दूँ तो ये पूरा वाटर दोनों सेम लेवल में आ जाएगा। तो यहाँ भी हाइट क्या थी, 0.29, यहाँ भी हाइट क्या थी, 0.29। इसका मतलब कि वाटर की, वाटर का लेवल कितना था, वाटर टोटल कितना था, 0.29, इन दोनों को मिला के इधर और इधर मिला के क्या था, 0.29 प्लस 0.29। तो वाटर जो था वो कितना था, टू इंटू पॉइंट टू नाइन था, पॉइंट टू नाइन इधर, पॉइंट टू नाइन इधर। तो इसके आने से ये डिप्रेस हो गया, ये कुछ उठ गया, इस लिक्विड के आने से डिप्रेस हुआ, ये उठ गया, लेकिन अभी भी दोनों को मिला के पॉइंट टू नाइन होना चाहिए। तो लेफ्ट में वाटर कितना है, लेफ्ट में वाटर कितना है, H one minus point one, left में वाटर है H one minus point one और राइट में वाटर कितना है, एच टू। तो this equals to, अभी भी ऑब्वियसली वाटर लेवल तो वही होगा, टू इंटू पॉइंट टू नाइन होगा। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर मैंने H one plus H two कर दिया और H one plus H two की वैल्यू जो आई वो कितनी आ गई, this plus one, two into point two nine plus one plus one, ये आ गई। ठीक है, ठीक। अब ये क्वेश्चन में कह रहा है कि इसके ऊपर हमने एक लिक्विड डाल दी जिसकी डेंसिटी कितनी है, 800 केजी पर मीटर क्यूब, 800 केजी पर मीटर क्यूब, वाटर की डेंसिटी 1000 और इसकी जो है वो 800 है। तो ये 0.1 मीटर डाला है, 0.1 मीटर डाला है। हमें पता है कि अगर लिक्विड सेम हो, लिक्विड अगर लिक्विड स्टेशनरी हो, लिक्विड सेम हो, लिक्विड सेम हो और लिक्विड आपस में कनेक्टेड हो, सेम लिक्विड हो आपस में कनेक्टेड हो, तो सेम हाइट पे प्रेशर क्या होता है, सेम। तो लिक्विड रुकी हुई है, यहाँ से लेकर यहाँ तक लिक्विड सेम है, तो इस पॉइंट का प्रेशर और इस पॉइंट का प्रेशर क्या होगा, सेम। माना कि डिस्टेंस कितना है x, ये x है, तो यहाँ पे प्रेशर कितना होगा, एटमॉस्फेयर का प्रेशर मान लो पी नॉट कहता हूँ, पी नॉट, तो इस पॉइंट का प्रेशर कितना होगा, P naught plus rho G H, P naught plus rho, rho कितना है 800, जी एच, एच कितना 0.1, और यहाँ का प्रेशर कितना होगा, P naught plus rho G H, rho कितना है 1000, ये वाटर है जी, और ये एच जो है वो X, P naught P naught cancel हुआ, को पी नॉट कैंसिल होने के बाद, अ, जी जी कैंसिल होगा, तो इस तरह से जो एक्स की वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, point zero, zero point zero eight metre आ जाएगी। हम्म, ठीक है, ये पॉइंट वन के से एट्टी अपॉन वन थाउजेंड, तो इस तरह से पॉइंट जीरो एट मीटर आ गया, तो ये एक्स आ गया हमारा पॉइंट जीरो एट मीटर। ठीक है, निकालना है हमें H one upon H two निकालना है, तो ये फर्स्ट इक्वेशन, इस फर्स्ट इक्वेशन से हमने क्या निकाल लिया, H one plus H two. First equation से हमने H one plus H two निकाल लिया, और सेकंड इक्वेशन से H one minus H two कितना है, H one minus H two, अरे यहाँ तक का लेवल तो सेम है, तो जो डिफरेंस पॉइंट वन और एक्स के बीच में होगा वही डिफरेंस तो एच वन और एच टू के बीच में होगा। तो H one minus H two क्या होगा, पॉइंट वन माइनस एक्स, और पॉइंट वन माइनस एक्स जो होगा वो कितना होगा, zero point zero two, zero point zero two. अब कर लेना तुम दो इक्वेशन दो अननोन, इनको सॉल्व करके एच वन निकल जाएगा, इनको सॉल्व करके एच टू निकल जाएगा। सॉल्व कर लेना, एच वन आ जाएगा पॉइंट थ्री फाइव और एच टू आ जाएगा पॉइंट थ्री थ्री, डिवाइड कर देंगे तो इस तरह से आंसर जो है वो हमारा वो बी हो जाएगा। ठीक है, हो गया सिंपल क्वेश्चन। इस तरह से बहुत सिंपल तरीके से मैंने इसको किया, इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। ये रहा हमारा question number seven. Question number seven देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन में कह रहा है कि a particle of mass m, a particle of mass m moves in a circular orbit with a potential energy F into R. ठीक है, यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी को वी लिखा हूँ, वी लिखा है, मैं यू लिख रहा हूँ, ठीक, कंफ्यूजन नहीं होता। तो पोटेंशियल एनर्जी को मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, एफ इंटू आर। ठीक है, तो जो फोर्स होता है, फोर्स को मैं एफ नहीं लिख रहा, फोर्स को मैं फोर्स लिख रहा हूँ। क्यों? तो यहाँ पे एफ एक अलग चीज़ है, एफ एक अलग चीज़ है, एफ एक कांस्टेंट है, तो कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं फोर्स जो होगा, फोर्स इक्वल्स टू क्या होता है, minus del U upon del R. तो यहाँ पे फोर्स की वैल्यू डिफरेंशिएट किया तो माइनस एफ आया, मतलब फोर्स जो आया वो आर पे डिपेंड नहीं किया, पोटेंशियल एनर्जी तो वेरिएबल are पे डिपेंड कर रही लेकिन फोर्स are पे डिपेंड नहीं किया, तो फोर्स इंडिपेंडेंट ऑफ आर है। और माइनस का मतलब यहाँ पे ये इंडिकेट करेगा कि अगर वो बॉडी सर्कुलर मोशन कर रही, अगर वो बॉडी सर्कुलर मोशन कर रही तो जो फोर्स है वो रेडियली इनवर्ड है। ठीक है, अगर प्लस होता तो फोर्स क्या होता, रेडियली आउटवर्ड, माइनस है तो फोर्स ये क्या है, रेडियली इनवर्ड। और ऑब्वियसली होना भी चाहिए क्योंकि ये फोर्स बिहेव करेगा as a centripetal force, circular motion में ये फोर्स बिहेव करेगा as a centripetal force, centripetal force ये रेडियस are. तो इस एफ की वैल्यू क्या होगी, ये जो एफ आया फोर्स की वैल्यू क्या हुई, एफ के बराबर, तो ये force F is equals to कितना होगा, M V square by R. Obviously centripetal force M V square by R. ये एफ इक्वल्स टू हमारा M V square by R होगा, ये फर्स्ट इक्वेशन। और क्वेश्चन में कह रहा है ये वी जो है उसकी स्पीड है, ठीक है, ये वी, ये वी मत लेना, यहाँ पे जो वी ले रहा हूँ उस वी का मतलब क्या है, स्पीड, ठीक है। और ये कह रहा है कि ये बोर्स मॉडल को फॉलो कर रहा है, और अगर ये बोर्स मॉडल को फॉलो कर रहा है तो M V R, M V R equals to कितना होगा, N H upon two pi, M V R equals to N H upon two pi होगा, ठीक है। तो पहले पूछा है कि आर प्रोपोर्शनल टू एन क्या होगा, आर प्रोपोर्शनल टू जो आर है वो प्रोपोर्शनल टू जो एन है वो क्या होगा, ठीक है। आंसर ये होगा कि आंसर ये होगा, ये हमें जानना है, ठीक है। तो ठीक है, यहाँ पे एक काम करते हैं, यहाँ से हम लोग v को गायब कर दें, v को गायब कर दें। तो यहाँ पर देखो v पर थोड़ा सिंपल तरीके से मैं बताऊं, F यहाँ पे r पे डिपेंड नहीं कर रहा, मास r पे डिपेंड नहीं कर रहा, तो एक बहुत सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, v proportional to क्या हो जाएगा, रूट आर। तो यहाँ से v proportional to क्या हो गया, रूट आर, और यहाँ से v proportional to क्या हो गया, n upon r। देख लो तुम, m r पे डिपेंड नहीं करेगा, h depend नहीं करेगा, टू पाई, तो v proportional to क्या हो गया, n upon r, n upon r। हमें आ, हमें r गायब करना है, तो कह सकते हैं कि यहाँ पे r proportional to v square हुआ, r proportional to v square, r proportional to v square, तो r proportional to यहाँ मैं क्या कर दूंगा, v square, तो v square और v क्या हो जाएगा, v cube, और v cube proportional to n, तो v proportional to क्या हो जाएगा, n के पावर वन बाई थ्री, तो v proportional to n के पावर वन बाई थ्री, ये एक चीज़ तो सही आ गई, ये सही आ गया। अभी चेक करना है कि ये सही है कि नहीं। समझ गए आप, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया, ज़्यादा आपको क्यों कैलकुलेशन में टाइम बर्बाद करें, अगर सिर्फ ये निकालना हो तो। हो सकता है कि एनर्जी निकालने के लिए हमें थोड़ा मेहनत करनी पड़े, लेकिन सिर्फ अगर प्रोपोर्शनलिटी निकालनी है तो ये दो इक्वेशन, फर्स्ट इक्वेशन कहता है कि v proportional to, मतलब r proportional to v square, second ये, ये v square और v, v cube, v cube proportional to n, ये आ गया। अच्छा, अब तुम देखो अगर v proportional to n के पावर वन बाई थ्री है और r proportional to v square है, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो r proportional to क्या हो जाएगा, n to के पावर थ्री। कितने सिंपल तरीके से आ गया वन बाई थ्री, तो इस तरह से ऑप्शन बी आ गया। प्रोपोर्शनलिटी निकालना हो तो पूरा आपको क्यों हम लोग v निकालने में टाइम बर्बाद करें, r निकालने में टाइम बर्बाद करें, इस तरह से निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर सिर्फ प्रोपोर्शनलिटी निकालनी है तो, लेकिन अगर, लेकिन अगर हमें यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी निकाल, टोटल एनर्जी निकालनी है, यहाँ पर कह रहा है इस बॉडी की टोटल एनर्जी जो है वो ई है, टोटल एनर्जी ई है, ठीक है। ई के आंसर में कौन कौन है, एन है, एफ है, आर नहीं चाहिए, आंसर में हमें आर नहीं चाहिए, एन है एफ हो, आर नहीं चाहिए, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं इस बॉडी की जो काइनेटिक एनर्जी हो, टोटल एनर्जी क्या होगी, टोटल एनर्जी क्या होगी, kinetic energy plus potential energy. Potential energy तो जो है इसकी टोटल एनर्जी क्या होगी, kinetic energy plus potential energy. Potential energy कितनी, F into R. Potential energy जो है वो एफ इंटू आर है, हम्म, तो potential energy F into R, R की वैल्यू जो है वो कैपिटल आर है, तो ये total energy equals to potential energy plus kinetic energy, kinetic energy half M V square, half M V square, और उस वी के आंसर में हाफ एम वी स्क्वायर चाहिए हम लोग को, और वी के आंसर में हमें आर नहीं चाहिए, आर नहीं चाहिए तो एक काम करना, तुम कर लेना आप सिंपल सा, इन दोनों इक्वेशन की हेल्प से तुम निकालना पड़ेगा, इन दोनों की इक्वेशन की हेल्प से तुम आर निकाल लेना, आर निकाल लेना जिसमें वी ना हो, आर निकाल लेना जिसमें वी ना हो, और इनकी हेल्प से वी निकाल लेना जिसमें आर ना हो। आर निकल गया, वी निकल गया, उस आर को यहाँ पुट कर देना, उस वी को यहाँ पुट कर देना, निकल जाएगी टोटल एनर्जी। और शायद सॉल्व करने पे हमारा आंसर सी से मैच करे। क्यों मेरे से कैलकुलेशन करा रहे हो, ठीक है, तुम यहाँ पे एक काम करो, यहाँ से आर निकाल के यहाँ पुट कर दो, इक्वेशन में सिर्फ क्या बचेगा वी, तो वहाँ से वी आ गया, उस वी को यहाँ पुट कर देना, क्या आ जाएगा आर, वी आ गया, आर आ गया, उस वी को यहाँ पुट कर देना, उस आर को यहाँ पुट कर देना, बाकी तो कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन तुम कर लोगे। तो वन और टू की हेल्प से मैंने बोल दिया वी और आर कैलकुलेट कर लेना, उस वी को यहाँ पुट कर देना, उस आर को यहाँ पुट कर देना, हमारा आंसर आ जाएगा, आएगा पक्का आएगा, अरे ट्राई तो करो, आएगा आंसर। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, देखने में तुम हो सकता डर जाओ, लेकिन है सिंपल सा क्वेश्चन। सिंपल सा क्वेश्चन कह रहा है कि एक बल्ब है, एक बल्ब है, एक लाइट बल्ब, ठीक है, जिसका एरिया जो है वो 64 मीटर पर 64 मिलीमीटर का स्क्वायर एरिया दे रखा है। इसको हम लोग को ब्लैक बॉडी माननी है। इसका टेम्परेचर कितना है, 2500 केल्विन। रेडिएशंस एमिट कर light point source, point source की तरह ये एमिट कर रहा है। ठीक है, कोई आदमी कोई इसको 100 मीटर से, इस बल्ब को रात को 100 मीटर से ऑब्जर्व कर रहा, ऑब्जर्व कर रहा, और उस ऑब्जर्वर की जो आँखें हैं, आँखों के, आँखों की observer to be circular with the eyes of the observer to be circular with the radius of 3 millimetre. ठीक है, ये रेडियस जो है वो कितना है, 3 मिलीमीटर दे रखा है। स्टीफेंस कांस्टेंट गिवन है, वीन्स डिस्प्लेसमेंट कांस्टेंट गिवन है, प्लैंक्स कांस्टेंट गिवन है, स्पीड ऑफ लाइट गिवन है। पूछा है power radiated by the filament is in the range of, power radiated by the filament. चलो मैं कर ले रहा हूँ। तो पावर कितना रेडिएट करेगा filament, sigma E A T के पावर 4, ये होता है एमिशन। सिग्मा क्वेश्चन में गिवन है, पुट कर देना। ब्लैक बॉडी है तो ई की वैल्यू क्या होगी, 1। एरिया गिवन है, जो बल्ब है, बल्ब का एरिया, बल्ब कितना पावर एमिट कर रहा है, बल्ब कितना पावर एमिट कर रहा है, ठीक है, तो एरिया कितना है बल्ब का, जो फिलामेंट, बल्ब के जो फिलामेंट का एरिया कितना है ये दे रखा है। सिग्मा गिवन है, ई वन होगा, black body area 64 M M square, convert कर देना उसको एसआई यूनिट में, और टेम्परेचर कितना है 2500 केल्विन, तुम पुट कर देना, पुट कर देना, आंसर ए से मैच नहीं करेगा, ए से मैच नहीं करेगा, तो ए गलत हुआ। ठीक है, बाकी कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन तुम क्यों मेरे से करा रहे हो, ठीक है, ये आएगा आंसर।
ठीक है, वैसे मैंने नीचे कैलकुलेशन कर रखा है, P equal, P equal to sigma E A T के पावर फोर, सॉल्व करने पर ये one forty one point seven five, solve करने पर ये one forty one point seven five watt आ रहा, तो आंसर ए गलत हुआ। ऑप्शन बी की बात करें, रेडिएटेड पावर, जो फिलामेंट ने पावर रेडिएट किया अब उसमें आँखों में एंटर कर रहा होगा, आँखों में एंटर कर रहा होगा, ठीक है, तो कितना एंटर किया, कितना एंटर किया वो देख लेते हैं कि कितना एंटर किया। यहाँ पे देखें, चलो ये देखो, आ, ये फिलामेंट है, ये सोर्स है, ये सोर्स है, फिलामेंट सोर्स है। यहाँ से आर डिस्टेंस दूर, यहाँ से आर डिस्टेंस दूर मैंने एक स्फीयर लिया, यहाँ से आर डिस्टेंस दूर मैंने एक स्फीयर लिया, और आर डिस्टेंस दूर यहाँ पर आई है, आंख है, जिस आंख का रेडियस मान लो मैंने कैपिटल आर लिया, आंख की रेडियस, आई की रेडियस मैंने क्या ली, कैपिटल आर, और सोर्स से आर डिस्टेंस दूर यह है। इस सोर्स का पावर हमने निकाला कि सोर्स कितना पावर एमिट कर रहा, ये सोर्स कितना पावर एमिट कर रहा ये निकाला। जितना पावर ये एमिट कर रहा उसका दायरा बढ़ते जा रहा। पहले वो सोर्स मतलब पावर पी जो अभी हमने निकाला एमिट कर रहा था, ठीक है, जो भी हमने ये निकाला था कितना 141.75 वॉट, तो one forty five, one forty one point seven five watt पहले यहाँ से निकला, उसी का दायरा बढ़कर इतना हो गया, उसी का दायरा बढ़कर इतना हो गया, उसी का दायरा बढ़कर इतना हो गया। अगर यहाँ से 141 वॉट पास किया तो यहाँ से इतने एरिया से भी, इतने एरिया से 141 पास किया तो इतने एरिया से भी 141 पास कर रहा होगा, इतने एरिया से भी 141 ही पास कर रहा होगा, ठीक है। तो ठीक है, यहां पर देखो, यहां में हमें ये एरिया, इस आंखों में जो लाइट घुस रही उसका एरिया कितना होगा, आंखों में जो लाइट घुस रही उसका एरिया कितना होगा, कितनी लाइट से आंखों में, एक, कितने एरिया से आंखों में लाइट घुस रही है, pi R square, pi R square. और स्फीयर का पूरा एरिया कितना है, स्फीयर का पूरा एरिया जो है वो कितना है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो फोर पाई आर स्क्वायर से कितना power, four pi R square से कितना पावर गुजर रहा है, पी। जितना ये सोर्स एमिट किया था उतना ही पावर इस फोर पाई आर स्क्वायर से एम, अ, पास कर रहा, तो फोर पाई आर स्क्वायर से पी पास कर रहा, तो पाई आर स्क्वायर से, पाई आर स्क्वायर से कितना पास करेगा, P upon four pi R square into pi capital R square, इतना यहां से पास करेगा, मतलब आंखों में इतना पावर एंटर करेगा। तो आंखों में इतना पावर एंटर किया, P upon four pi R square pi R square. ये आर क्या है, सोर्स, फिलामेंट और आंखों के बीच की दूरी गिवन है। कैपिटल आर क्या है, इस आंख की रेडियस। पुट कर देंगे, चेक कर लेना कि ऑप्शन बी मैच कर रहा है कि नहीं।
समझ गए? कैलकुलेशन है वो तो कैलकुलेशन तुम कर ही लोगे, ठीक है। अ, तो, तो जितना एंटर कर रहा तो तुम पाओगे सॉल्व करने पर शायद इसका आंसर 3.2 आएगा, 3.2 point two into ten to power minus eight आएगा। तो इसका मतलब हमारा ऑप्शन भी जो हुआ वो सही हुआ। समझ गए कैसे करना है आप लोग को? इस तरीके से बस वैल्यू तो पुट करनी बाकी रह गई, ठीक है। पी निकाल चुके हैं, फर्स्ट ऑप्शन से पी निकाल चुके हैं, आर गिवन है, आर गिवन है, आंसर आ जाएगा, ठीक। ये बी हो गया, ठीक है। अब सी की बात करते हैं। The wavelength corresponding to the maximum intensity of light is, ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, हमें पता है वीन्स लॉ क्या है, lambda m into T equals to क्या होगा, कांस्टेंट। कौन सा constant? Wien's constant, Wien's constant. और क्वेश्चन में वीन्स कांस्टेंट दे रखा है, ये इस बी को यहाँ पुट कर देना। टेम्परेचर गिवन है क्वेश्चन में, लैम्डा एम निकल जाएगा। ऑप्शन सी पूछा है कि लैम्डा एम कितना होगा, तो क्वेश्चन में टेम्परेचर गिवन है 2500 केल्विन, वीन्स कांस्टेंट गिवन है, ये पुट कर देना, लैम्डा एम निकल जाएगा। और तुम पाओगे कि जो लैम्डा एम है वो इस, इससे मैच कर रहा, तो इसका मतलब जो आंसर होगा वो हमारा वो क्या होगा, सी। ठीक, अभी क्या कह रहा है, taking the average wavelength to be emitted radiations to be this this this, the total number of photons entering per second into the one one eye of the observer is in the range of. ठीक है, यहाँ पर देखो मैं बता रहा हूँ क्वेश्चन क्या कह रहा है। अभी हमने देखा, अभी हमने देखा कि इस आँख में इतना पावर एंटर कर रहा है, लाइट का इतना पावर एंटर कर रहा है, ठीक है, इतना पावर एंटर कर रहा। तो पूछा है कि कितने फोटॉन्स पर सेकेंड एंटर कर रहे हैं, कितने फोटॉन्स पर सेकेंड एंटर कर रहे हैं। अब ये बात सही है कि जब पावर एमिट होता है तो एक, कोई एक तरह का वेवलेंथ नहीं एमिट होता है, इसमें हर तरह का होगा। इसके अंदर अल्ट्रावायलेट भी होंगी, इसके अंदर विजिबल भी होगा और इसके अंदर, इसके अंदर इंफ्रारेड भी होगा। इंफ्रारेड, विजिबल लाइट, इनफैक्ट सबसे ज्यादा तो इंफ्रारेड होगा। तो इसमें कई तरह की वेवलेंथ, कई तरह की वेवलेंथ एंटर कर रही होगी, कई तरह की। तो इसलिए इसको क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करने के लिए क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि एवरेज वेवलेंथ जो है उन सब का, कई तरह की जो वेवलेंथ एंटर कर रही है उसका एवरेज वेवलेंथ दे रखा है। तो एवरेज वेवलेंथ दे रखा है तो एक फोटोन की उसकी कोरस्पॉन्डिंग एक फोटोन की एनर्जी कितनी हुई, एक फोटोन की एनर्जी जो हुई वो कितनी हुई, एच सी बाई लैम्डा। कौन सा लैम्डा? Average lambda. एक फोटोन की एनर्जी कितनी हुई, एच सी बाई लैम्डा। और मान लो कि यहाँ पे एन क्या है, number of photons, N dash क्या है, number of photons per second. तो per second N dash photon, N dot per second N dot photon इसके अंदर एंटर कर रहे हैं। एक फोटोन की एनर्जी इतनी है, अगर इसको मैं एन डॉट से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये क्या हो गया, एक फोटोन एंटर किया तो इतनी एनर्जी एंटर की, यूनिट टाइम में, यूनिट टाइम में इतना फोटोन एंटर किया, तो इसका मतलब यूनिट टाइम में इतनी एनर्जी एंटर की, इतनी एनर्जी एंटर की, जहां पे एन डॉट क्या है, number of photons per unit time जो एंटर कर रहा। अभी हमने देखा पावर का मतलब क्या होता है, कितनी, कितनी एनर्जी, पावर का मतलब होता है एनर्जी पर यूनिट टाइम, इतनी energy per unit time enter कर रही, और उसके एक फोटोन की एनर्जी इतनी है, इतने number of photons per unit time है, इसको मल्टीप्लाई कर दिया, इसका मतलब ये क्लियर हुआ कि ये वैल्यू और ये वैल्यू आपस में क्या होगी, इक्वल। जो हमने पी आई निकाला ये और ये इक्वल होगा, ठीक है। तो इस कैलकुलेशन से हमने पी आई निकाला, इस पी आई को इसके इक्वल कर देना, एच पता है, सी पता है, गिवन है, लैम्डा एवरेज गिवन है, पी आई हमने कैलकुलेशन से निकाल लिया, यहां से निकल जाएगा एन डॉट, और अब एन डॉट का मतलब number of photons per unit time, यही निकालना है, समझ गए। इतना energy per unit time enter कर रहा, एक फोटॉन की एनर्जी है तो, और एक यूनिट टाइम में इतना फोटॉन एंटर किया तो इतनी energy per unit time enter की जो कि इसके बराबर है, तो यहाँ से एन डॉट निकल जाएगा। तो इस तरह से हमारा चेक हो जाएगा कि ऑप्शन डी सही है गलत, और सॉल्व करने पे ऑप्शन आंसर ऑप्शन डी जो है वो मैच करेगा, ठीक है। ये हो गया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हम्म, तो आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है कि पोजीशन के डायमेंशन को एक्स की पावर अल्फा बोल रहा है। पोजीशन का डायमेंशन क्या होता है, एल। एल क्या हो गया, एक्स की पावर अल्फा। स्पीड को एक्स की पावर बीटा बोल रहा है, स्पीड का एल टी के पावर माइनस वन वो एक्स की पावर बीटा हो गया। एक्सेलरेशन एक्स की पावर पी, एक्सेलरेशन होता है एल टी के पावर माइनस टू, वो एक्स की पावर पी हो गया। लीनियर MOMENTUM, लीनियर MOMENTUM जो होता है, लीनियर MOMENTUM वो क्या होता है, mass into velocity. Linear momentum mass into velocity होता है। तो linear momentum mass into velocity, mass का एम, वेलोसिटी का ये, तो लीनियर MOMENTUM क्या है, एक्स की पावर क्यू। फोर्स, फोर्स होता है mass into acceleration, mass M और acceleration L T power minus two, वो दे रखा है एक्स की power R. Position, speed, acceleration, momentum और ये फोर्स, ये फोर्थ इक्वेशन और ये फिफ्थ, ये पांच इंफॉर्मेशन ही दे रखी है। इनकी हेल्प से देखना कि कौन कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। पहले अल्फा, पी और बीटा की बात करें, अल्फा, बीटा और पी, बस इन तीनों से हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो तो यहां पर देखें, अगर मैं इनको इक्वेशन वन और टू को डिवाइड करूं, वन और टू को डिवाइड करता हूं, equation one upon equation two, L L cancel, T ऊपर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, एक्स की पावर अल्फा माइनस बीटा, ठीक। अगर मैं इनको डिवाइड करूं, इनको डिवाइड करूं तो एल एल कैंसिल, टी ऊपर जाएगा तो यहां से टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स की पावर बीटा माइनस पी। इनको डिवाइड किया ये आंसर आया, इनको डिवाइड किया ये आंसर आया। अब ये एक्स एक्स, तो alpha minus beta is equals to beta minus P, तो इस तरह से ये आंसर आ गया हमारा। क्या आंसर, ऑप्शन ए आ गया, alpha plus P is equals to two beta, ये हमारा आंसर आ गया। चलो इसको मैं सिक्स इक्वेशन बोल दूं, इसका मतलब ऑप्शन ए सही है। अब बात करूंगा ऑप्शन बी की, बी चेक करेंगे हम लोग।
बी को चेक करेंगे, ठीक है। अ, यहाँ पे देखो एक काम करते हैं, एल टी के पावर माइनस वन को देखते हैं कौन सा आता है। एल टी के पावर माइनस वन को मैंने एक्स के पावर बीटा लिखा, तो ये जो है तुम देख सकते हो कि ये एक्स के पावर बीटा है और ये एक्स के पावर पी है, इनको डिवाइड कर दिया, डिवाइड कर दिया, मास मास कैंसिल, यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पर एल टी के पावर माइनस वन एक्स के पावर बीटा, एल टी के पावर माइनस टू एक्स के पावर पी, मास कैंसिल, ये बीटा और एक्स पावर पी, डिवाइड, इसी क्वेश्चन को डिवाइड करूंगा तो राइट हैंड साइड में क्या आएगा, एक्स की पावर क्यू अपॉन एक्स की पावर आर, मास कैंसिल, इसकी जगह ये लिखा एक्स की पावर बीटा, एक्स की एक्स की पावर पी, तो यहाँ से क्या आ गया, beta minus P is equals to Q minus R, beta minus P is equals to, तो यहाँ से इस तरह से कौन सा आंसर मैच कर रहा है, P plus Q minus R is equals to beta, P plus Q minus R is equals to beta, ये इक्वेशन सेवन हुई। क्या ये ऑप्शन मैच किया, P plus Q minus R upon beta, बिल्कुल सही, बी मैच किया, ठीक है। अब पी क्यू आर अल्फा में, मतलब ऑब्वियसली बी सही है तो अरे P Q R beta, P Q R beta, B सही तो डी गलत हुआ। अब सी निकालना, पी क्यू आर अल्फा, मतलब मुझे बीटा नहीं चाहिए, बीटा गायब करना है, तो इक्वेशन सिक्स और सेवन की हेल्प से बीटा गायब कर दो, बीटा गायब कर दो, तो बीटा गायब कर देते हैं। तो यहाँ पे alpha plus P, alpha plus P is equal to two beta है, और बीटा की वैल्यू कितनी है, टू बीटा, बीटा की वैल्यू क्या है, P plus Q minus R, तो ये two P, two P minus P, two P minus P, P हो जाएगा, ठीक है। फिर हमें क्यू चाहिए तो वो टू क्यू हो जाएगा। फिर हमें क्या चाहिए, यहाँ minus two R that equals to alpha, alpha एक साइड में है, two P minus P, P हो गया, P plus two Q minus R, P plus two Q minus R is equals to alpha, C से मैच नहीं कर रहा तो ऑप्शन सी गलत हुआ। ये सिंपल क्वेश्चन था, इस तरह से हमने सॉल्व किया, बहुत ही सिंपल तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो समझ लो कि प्रोजेक्टाइल मोशन जैसा क्वेश्चन है, प्रोजेक्टाइल मोशन जैसा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है। मैं बता दूं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, ऑप्शन तुम, तुमको नहीं दिख रहे हैं, कोई बात नहीं, मत दिखने दो ऑप्शन को, मैं बताता हूँ क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि यहाँ पर एक चार्ज है, यहाँ पर एक चार्ज है जिसका कुछ मास भी होगा, इसको हमने you speed से फेंका, इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे की तरफ है, इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे की तरफ है, इसको फेंका तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से इस चार्ज पर इलेक्ट्रिक फोर्स आएगा, इस इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से इस चार्ज पर इलेक्ट्रिक फोर्स आएगा, और इस इलेक्ट्रिक फोर्स के कारण से इस चार्ज पे एक्सेलरेशन आएगा, और उस एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या होगी, फोर्स अपॉन मास, फोर्स की वैल्यू कितनी है क्यू ई, और मास कितना एम, तो एक्सेलरेशन कितना होगा क्यू ई अपॉन एम होगा। एक्सेलरेशन जो होगा वो क्यू ई अपॉन एम होगा। You speed से फेंका, electric field, force Q E, acceleration Q E by M, इसको हमने फेंका और ये बॉडी यहाँ से जाके यहाँ पे गिरी, इस टारगेट पे गिरी।
तो समझ लो क्वेश्चन प्रोजेक्टाइल मोशन जैसा क्वेश्चन हो गया। बस प्रोजेक्टाइल मोशन में जो एक्सेलरेशन होता था वो क्या नीचे की तरफ होता था, क्या जी, और यहाँ पे जी की जगह कितना हो गया क्यू ई बाई एम, बाकी कोई अंतर नहीं, सब कुछ वही है। तो जहाँ जहाँ जी है वहाँ वहाँ क्यू ई बाई एम कर देंगे तो रेंज इक्वल्स टू कितना होता है हमारा u square sine two theta, वहाँ पे क्या होता है जी, और यहाँ पे क्या होगा क्यू ई बाई एम, वहाँ जी था और यहाँ पे क्या होगा Q E by M, range equals to u square sine two theta upon Q E by M. Range दे रखा है फाइव मीटर, यू दे रखा है, यू दे रखा है, ये, ये यू है two into ten to power two root ten ten to power six, ये यू दे रखा है, ये हमने यू की वैल्यू गिवन है और चार्ज गिवन है, चार्ज गिवन है Q by M, in fact Q by M, Q by M given है, इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है, इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है, you given है, आर गिवन है, you given है, क्यू बाई एम गिवन है, ये सब कुछ गिवन है। तो यहाँ से क्या निकल जाएगा थीटा। सॉल्व कर लेंगे तो थीटा की दो वैल्यू आएगी, थीटा की दो वैल्यू आएगी थर्टी डिग्री। अब कैलकुलेशन तुम कर लेना, थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री, थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री। इसका मतलब कि यहाँ पर पहुँचने के दो तरीके होंगे, एक थर्टी डिग्री सेम स्पीड, सेम स्पीड से यहाँ पहुँचने के दो तरीके होंगे, वो सॉल्व करने के बाद मालूम पड़ा एक थर्टी डिग्री और एक सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन में देखो क्या क्या निकालना था। अब ऑप्शंस पे आ जाते हैं। ऑप्शंस निकालना था कि एंगल ये अगर ऐसा है तो इस रेंज के लिए, इस रेंज, रेंज के लिए एंगल क्या होगा, सॉल्व किया तो सॉल्व करने पे आंसर कितना है थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री, तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो गया। फिर पूछा टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होगा, तो रेंज तो दोनों का सेम है लेकिन टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगा अलग अलग। तो एक का टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होगा, एक का टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होगा two u sine theta upon g, g की जगह क्या होगा क्यू ई बाई एम, और दूसरे का टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होगा two u sine sixty upon g, और जी, जी की जगह क्या होगा क्यू ई बाई एम, ये होगा। बस यहाँ से टी वन निकाल लेना, टू टू निकाल लेना, तुम पुट करोगे कि आंसर इनमें से मैच करेगा, मैच करेगा। देखो ना, time taken by the particle to hit the time, ये टाइम ऑफ फ्लाइट हुआ, time of flight projectile motion वाला, और हम लोग पाएँगे कि आंसर सी से भी मैच करेगा, तो इस तरह से हमारा ये आंसर भी सही हुआ, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। सिंपल, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर इलेवन, यहाँ पे देखो, ये एक सेमी सर्कुलर मेटालिक स्ट्रिप है, सेमी सर्कुलर, जिसकी थिकनेस टी है। हमें थिकनेस नहीं दिखाई दे रहा, हमें थिकनेस इस फिगर में दिखाई दे रहा, इसका टॉप दिखाई दे रहा है, थिकनेस जो है उसकी टी है, टी थिकनेस टी है। अगर मैं इसका अगर फिगर ड्रॉ करूं, कुछ इस टाइप से फिगर समझ लो आएगा, ठीक है, ये ठीक है, ये सेमी सर्कुलर, जिसकी थिकनेस है, ये थिकनेस क्या है टी, इसकी, इसका जो इनर रेडियस है वो भी सेंटर है, इसका इनर रेडियस क्या है आर वन, और जो आउटर रेडियस है वो क्या है R two. Inner radius R one है, आउटर रेडियस क्या है आर टू, थिकनेस कितनी है टी। ठीक, देखो तो इसमें से कई चीज़ें पूछा है। इसमें क्या कह रहा है कि यहाँ पर इस स्ट्रिप के दोनों एंड पे हमने एक बैटरी लगाई, इस बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है we not. ये सेमी सर्कुलर स्ट्रिप, इसकी थिकनेस टी है, inner radius R one, outer radius R two. तो यहाँ पे करंट होगी, इस करंट के कारण से, मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के फ्लो करने के कारण से यहाँ पर इन दोनों, इसके और इसके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस तो we not है ही, we not है ही, लेकिन इनर सरफेस, इनर सरफेस और आउटर सरफेस के बीच में भी एक पोटेंशियल डिफरेंस आएगा डेल्टा we, एक पोटेंशियल डिफरेंस आएगा डेल्टा we, वो भी आएगा। ठीक है, दो क्या है, ये एक मेटालिक स्ट्रिप है, इसकी रेजिस्टिविटी क्या दे रखी है रो, इनर रेडियस क्या है out R one, outer radius क्या are to, voltage we not लगा दिया। A current I flows through in, current I flow कर रही, in addition it is observed that the transverse voltage, मतलब ये potential difference delta V develop हो रहा है। ठीक है, क्यों हो रहा है अभी देखेंगे हम लोग कि क्यों यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस डेल्टा वी पैदा हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने एक पतली सी स्ट्रिप ली, सेंटर से, सेंटर से आर डिस्टेंस दूर, स्मॉल are, centre से स्मॉल आर डिस्टेंस दूर मैंने एक पतली सी स्ट्रिप ली, ये स्ट्रिप ली जिसकी ये रेडियस are है, मैंने पतली सी स्ट्रिप ली जिसकी ये रेडियस जो है वो क्या है आर, जिसकी विड्थ कितनी है डी आर, और थिकनेस जो फिगर में दिखाई नहीं दे रहा, थिकनेस ये, ये थिकनेस, थिकनेस कितना है टी। तो ये जो स्ट्रिप लिया, स्ट्रिप की रेडियस, सेमी सर्कुलर स्ट्रिप लिया, बहुत पतली सी, बहुत पतली सी स्ट्रिप ली, इसकी रेडियस क्या है आर, थिकनेस कितनी है टी, और विड्थ जो है वो कितनी है डी आर। इसके लेफ्ट एंड का इस और इसके बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कितना है we not. यहां से यहां तक अगर मैं रेजिस्टेंस निकालूं, रेजिस्टेंस इस स्ट्रिप का जो मैंने रेड से दिखाया, यहां से यहां तक इसका resistance D R, resistance equals to क्या, आर इक्वल टू क्या होता है रो एल अपॉन ए। क्या समझ में आ रहा है? देखते हैं रेजिस्टेंस क्या होगा, रो एल अपॉन ए। रो तो रो है, एल, एल होता है कि जितनी लंबाई में करंट फ्लो कर रही, तो कितनी लंबाई में करंट फ्लो कर रही, सेमी सर्कल कितना पाई आर एल हो गया। और एरिया, ये एरिया यहां पर देखो, इस सेमी सर्कल में जब करंट एंटर कर रही ये है, इसको मैंने क्या बोला है, डी आर, मतलब ये जो है वो डी आर है, ये डी आर है, और उसकी जो थिकनेस है वो टी है। तो इतने एरिया में करंट एंटर कर रही, इतने एरिया में, और यही एरिया जो होगा वो डी आर इंटू टी होगा। समझ में आ रहा होगा आप लोग को, ये पूरा ये डी आर है, ये डी आर है, ये डी आर है, डी आर, ये डी आर है, ठीक है, और उसकी थिकनेस कितनी, टी। करंट ऐसे, करंट ऐसे एंटर कर रही है, बाहर निकल रही है, तो एरिया जो होगा वो डी आर इंटू टी होगा। तो resistance R equal to rho L upon area, area जो हुआ वो डी आर इंटू टी हुआ, ठीक। और तुम देखो ये स्ट्रिप ऐसे एक, एक स्ट्रिप मैं यहाँ लूँ, ये स्ट्रिप ऐसे एक स्ट्रिप यहाँ लूँ मैं, ये स्ट्रिप, ये सारे के सारे स्ट्रिप, इसका रेजिस्टेंस आर वन, इसका are to, इसका आर थ्री, ये सारे के सारे कैसे कनेक्टेड है, सीरीज में कि पैरेलल में? बिल्कुल पैरेलल में। सबके एक एंड का पोटेंशियल सेम, राइट एंड का पोटेंशियल आपस, लेफ्ट एंड का आपस में सेम, राइट एंड का आपस में सेम, तो सबका सबका पोटेंशियल डिफरेंस क्या हुआ सेम, तो सबके सब आपस में पैरेलली कनेक्टेड हैं। जितने भी हैं यहाँ पे सबके सब पैरेलली कनेक्टेड हैं। तो पैरेलली कनेक्ट निकालने के लिए अगर मैं इसका पूरा रेजिस्टेंस निकालूं, पूरा रेजिस्टेंस निकालूं, तो पूरा रेजिस्टेंस निकालने के लिए ऑब्वियसली पैरेलल में वन अपॉन आर निकालने के लिए हमें इसको वन अपॉन डी आर को इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो वन अपॉन डी आर को हम लोग इंटीग्रेट करें, तो one upon R, one upon D R, D R की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये डी आर टी ऊपर जाएगा, rho upon pi R, R के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे, आर कहाँ से कहाँ तक फैला है, R capital R one, R कहाँ से कहाँ तक फैला है, आर वन से लेकर are to तक फैला है। तो इस तरह से वन अपॉन आर की वैल्यू यहाँ पे तुम देखो टी बाहर आएगा, टी बाहर आएगा, रो और पाई बाहर आएगा, one upon R, one upon R का integration log R, limit put करने पे log R two minus log R one जो कि लॉग, तो इस तरह से हमने ये वन अपॉन आर निकाल लिया, ये वन अपॉन आर आ गया। तो इसका मतलब पूरा रेजिस्टेंस आर आ गया, रेजिस्टेंस आ गया, और रेजिस्टेंस आर हो तो करंट, इस पूरे में जो करंट होगी, करंट इक्वल्स टू क्या होता है, potential difference upon resistance. Potential difference यहाँ से यहाँ तक का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, we not, और रेजिस्टेंस कितना आर, तो I equals to V naught upon R put कर दिया। इसको पुट कर देंगे तो देखें कि आंसर ए से मैच कर रहा है क्या, we not upon are, बिल्कुल बिल्कुल मैच कर रहा, ये करंट है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही निकल गया, ठीक है। तो ये करंट आ गया, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, यहाँ देखना, यहाँ के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है, करंट अगर क्लॉकवाइज है सेंटर से आर डिस्टेंस दूर यहाँ पे करंट जो है वो क्लॉकवाइज है, तो इलेक्ट्रॉन वीडी स्पीड से, वीडी क्या है? ड्रिफ्ट स्पीड, वीडी क्या है? Drift speed. अगर करंट क्लॉकवाइज है तो इलेक्ट्रॉन वीडी स्पीड से एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहे होंगे। तो ये इलेक्ट्रॉन सर्कुलर मोशन कर रहे हैं और सर्कुलर मोशन करने के लिए तुम देख सकते हो कि यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन सर्कुलर मोशन कर रहे हैं और सर्कुलर मोशन करने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए। सर्कुलर मोशन करने के लिए यहाँ पर सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए इलेक्ट्रॉन पे फोर्स, और सेंट्रीपिटल इलेक्ट्रॉन पे सेंट्रीपिटल फोर्स तो इलेक्ट्रिक फोर्स ही आएगा। तो डेफिनेटली कंफर्म है कि यहाँ पर रेडियली आउटवर्ड, कंफर्म है कि यहाँ पर रेडियली आउटवर्ड इलेक्ट्रिक फील्ड होगी और रेडियली आउटवर्ड एक एडिशनल इलेक्ट्रिक फील्ड। इस इलेक्ट्रिक फील्ड को मैं E2 बोल रहा हूँ। एक इलेक्ट्रिक फील्ड तो E1 यहाँ होगी, एक इलेक्ट्रिक फील्ड तो E1 यहाँ पे होगी ही। E1, E1 कौन पैदा कर रहा होगा? ये E1, ये E1 कौन पैदा कर रहा होगा? ये potential difference V naught. Potential difference है तो कंफर्म है कि इलेक्ट्रिक फील्ड होगी और इलेक्ट्रिक फील्ड होगी from higher potential to lower potential. तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड E1 होगी। अरे भाई इसी इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण से इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रिक फील्ड क्लॉकवाइज है, इसीलिए इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज मूव किया, इसीलिए करंट क्या हुई? क्लॉकवाइज। फिर से E1 clockwise, तो इलेक्ट्रॉन पे फोर्स क्या लगा? एंटी क्लॉकवाइज, तो इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज ड्रिफ्ट हुए और इलेक्ट्रॉन के एंटी क्लॉकवाइज ड्रिफ्ट होने से करंट क्या हुई? क्लॉकवाइज। तो एक E1 तो है ही, लेकिन डेफिनेटली E1 के अलावा एक ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक फील्ड E2 भी होगी। ये E2 ही इस इलेक्ट्रॉन पर इलेक्ट्रिक फोर्स देगा EE2, और यही EE2 जो होगा वो बिहेव करेगा एज अ सेंट्रीपिटल फोर्स, क्योंकि इलेक्ट्रॉन सर्कुलर मोशन कर रहा है, सर्कुलर मोशन करने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए, तो ये E into E two behave करेगा एज अ सेंट्रीपिटल फोर्स। तो इस E E to की वैल्यू जो होगी वो सेंट्रीपिटल फोर्स होगी, इसकी वैल्यू क्या होगी? M V square by R. E two जो है वो ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। अब वी डी, ठीक, वी डी, वी डी को हम लोग कांस्टेंट नहीं मान सकते, क्या पता यहाँ का वी डी कुछ और हो, यहाँ का वी डी, क्या पता वी डी जो है वो आर पे डिपेंड कर रहा हो, यहाँ का वी डी कुछ और हो, यहाँ का वी डी कुछ और हो, यहाँ पे वी डी कुछ और हो, तो वी डी को हम लोग कांस्टेंट नहीं मान सकते। तो वी डी का हमने एक फार्मूला, इसको मैं फर्स्ट इक्वेशन कह दूँ, वी डी का हमने एक फार्मूला पढ़ा था पहले, वी डी इक्वल टू जो होता है वो E E upon M into tau होता है, ठीक है। ड्रिफ्ट स्पीड जो होती है वो, यहाँ पे ई क्या है, यहाँ पर जो ई है वो इलेक्ट्रिक फील्ड है, M electron, tau relaxation time. अब बताओ ये कौन सा ई है, ये कौन सा ई है, ई वन है कि ई टू है? बिल्कुल सही है, ई कौन सा है, ई वन। अरे ये इलेक्ट्रॉन ड्रिफ्ट कर रहा है, इस ड्रिफ्ट कराने के लिए कौन सी इलेक्ट्रिक फील्ड काम आएगी, इस ड्रिफ्ट को कराने के लिए कौन सी इलेक्ट्रिक फील्ड काम आएगी, ई वन। इस इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से इलेक्ट्रॉन भी फोर्स लगा, इसी इलेक्ट्रिक, तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से इलेक्ट्रॉन भी फोर्स लगा, उस कारण से ड्रिफ्ट किया, तो वी डी जो है वो ई वन पे डिपेंड करेगा। तो वी डी इक्वल्स टू यहाँ पे E, E one upon M आएगा, E E one upon M. और यहाँ से लेकर यहाँ तक का पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो we not है, we not. तो we not equal to कितना होगा, E one into pi X. कैसे, यहाँ से यहाँ pi R, sorry pi R, pi R होगा। क्यों होगा भाई पाई आर? यहाँ से यहाँ तक की लेंथ कितनी है, पाई आर, इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, ई वन, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक लगातार इलेक्ट्रिक फील्ड ई वन है और लेंथ कितनी है, पाई आर, तो E one into pi R जो होगा वो कितना होगा, we not. तो V naught equals to E one upon pi R होगा। तो E one equal to V naught upon pi R हुआ, तो वी डी को, वी डी को मैंने क्या लिख दिया, E E one, E one की वैल्यू कितनी है, we not upon तो ई बाई एम टाउ, और वी डी, वी डी कितना है, सॉरी ई वन कितना है, V naught upon pi R into tau. कुछ नहीं, बस मैंने ई वन की जगह, ई वन की जगह V naught upon pi R लिख दिया। अब इस वी डी को मैं यहाँ पे लिखूंगा, इस वी डी को मैं यहाँ पे लिखूंगा, तो तुम देखो इस ई, इस ई टू में क्या क्या आएगा, ये ई टू के अंदर क्या क्या आएगा, वी डी का स्क्वायर क्या आएगा, we not का स्क्वायर आएगा और आर क्यूब आएगा। तुम देख सकते हो we not एक कांस्टेंट है, we not एक कांस्टेंट वैल्यू है। तो अगर मैं यहाँ पे ई टू में यहाँ पे वी डी रखूं तो वी डी का स्क्वायर क्या होगा, we not का स्क्वायर और आर स्क्वायर, और आर स्क्वायर आर क्या होगा, R cube. E two equals to V naught का स्क्वायर अपॉन आर क्यूब. अब यहाँ पे ई टू आ गया, electric field as a function of R आ गया, तो इसको इंटीग्रेट करके हम लोग यहाँ से लेकर यहाँ तक का पोटेंशियल डिफरेंस निकाल सकते हैं। चलो मैं इंटीग्रेट करता हूँ, तो इंटीग्रेट किया जाए, यहाँ पे देखो तो d V equals to minus E dot D R, यहाँ से यहाँ तक का d V equals to minus E dot D R, E two D R cos zero, d V equals to minus E dot D R, इसको इंटीग्रेट किया, ई टू प्रोपोर्शनल टू, उस प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट सी बोल रहा हूँ, C V naught square upon R cube into D R. ठीक है, अब यहाँ पे देख लो, जब R equals to R one है तो पोटेंशियल क्या है, मान लो हायर पोटेंशियल यहाँ पे वी पॉजिटिव है, वी पॉजिटिव, और जब R equals to R two है तो यहाँ पोटेंशियल क्या है, वी निगेटिव. अरे यहाँ का पोटेंशियल ज़्यादा होगा, वी पॉजिटिव बोल रहा हूँ और इस पोटेंशियल को मैं वी निगेटिव बोल रहा हूँ, और इसका जो, जो पोटेंशियल डिफरेंस डेल्टा वी है उसी को बोल रहा है V positive minus V negative. तो इसको इंटीग्रेट करेंगे तो V negative minus V positive, minus इधर आ जाएगा, माइनस इधर आ जाएगा तो क्या बन जाएगा, डेल्टा वी, माइनस इधर आ गया तो वो डेल्टा वी बन जाएगा। तो यहाँ से डेल्टा वी की वैल्यू कितनी आएगी, सी वी नॉट स्क्वायर तो कांस्टेंट है, वन अपॉन आर क्यूब का integration, one upon R cube का इंटीग्रेशन जो आएगा, जो भी आएगा, minus two upon R square, minus two upon R square, limit put कर देना, लिमिट पुट कर देना तो ये आ जाएगा two upon R one square minus two upon R two square. ठीक है, तो minus two upon R square आएगा, लिमिट पुट करने पे आंसर आएगा। तो डेल्टा we proportional to क्या है, डेल्टा we किस पे डिपेंड कर रहा है, we not के स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है, डेल्टा we we not के स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है। और करंट जो हमने निकाला, करंट जो निकाला वो किस पे डिपेंड कर रहा है, we not पे। ऑब्वियसली we not ज़्यादा है तो करंट क्या होगी, ज़्यादा। तो current proportional to V naught हुआ, करंट प्रोपोर्शनल टू कितना हुआ, we not, और डेल्टा we proportional to क्या है, we not का स्क्वायर, और delta V proportional to V naught का स्क्वायर है, तो delta V proportional to current का स्क्वायर हो गया। ठीक है, ये मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से, एकदम जितना सिंपल हो सकता है उतने सिंपल तरीके से इस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करने की कोशिश की है। यहाँ पे आप एक बार मैं चाहता हूँ इसको ठीक से आप देख लो कि कोई कंफ्यूजन ना बाकी रह जाए। अच्छा क्वेश्चन था ये, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था। और ऑब्वियसली देख, देख सकते हो कि इनर सरफेस जो है वो हायर पोटेंशियल पे है और आउटर सरफेस जो है वो लोअर पोटेंशियल पे है। इसको तुम क्लियरली देख लो, फटाफट मैं बता देता हूँ, एक बार फिर से रिपीट करता हूँ। ये ई वन है, ई वन, तो यहाँ से यहाँ तक का पोटेंशियल डिफरेंस क्वेश्चन में गिवन है we not, तो we not equal to जो होगा, जो we not equal to होगा वो क्या होगा, E one into pi R, ये ई वन होगा। ठीक है, और ड्रिफ्ट स्पीड जो है वो ई वन पे डिपेंड करेगी, वी डी यहाँ पुट कर दिया, वी डी को यहाँ पुट कर दिया, ये जो V D E one, E one को यहाँ पुट किया, वी डी आया, we to को यहाँ पुट किया, E two proportional to R cube, integrate किया, इस तरह से आंसर देख लो। ठीक, तो अच्छा क्वेश्चन था ये। बढ़ते हैं हम लोग अब अगले क्वेश्चन पे। अगर तुम्हें दिक्कत होगी इस क्वेश्चन पे दोबारा इसको सुन लेना, बैक जाके दोबारा इस क्वेश्चन को सुन लेना अगर कुछ भी दिक्कत है। इसमें से कौन कौन सा ऑप्शन सही हुआ। ठीक है, A C D, inner surface is at the outer surface is at the lower potential और delta V proportional to I का स्क्वायर, ये आंसर आ गया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है कि यहाँ पर लिक्विड है, यहाँ पे लिक्विड है, as shown two vessels contain water solution as temperature T at potassium permanganate of different concentration. यहाँ पे इस KMnO4 का कंसंट्रेशन यहाँ पे N1 है और यहाँ पर कितना N2, N1 N2 ज़्यादा है। तो जब यहाँ पे हम लोग इसको अलाउ करेंगे मूव करने के लिए, तो यहाँ पे ये लिक्विड इस लिक्विड में डिफ्यूज होगी from higher concentration to lower concentration. ये जो ट्यूब है यहाँ पे ट्यूब, उस ट्यूब का क्रॉस सेक्शन दे रखा है एस, इस ट्यूब का क्रॉस सेक्शनल एरिया एस दे रखा है और ट्यूब की जो लेंथ है वो एल दे रखी, ट्यूब की लेंथ एल दे रखी है। ठीक है, यहाँ पे हम लोग इसको जो collection, consider the collection of molecules behaves an collection of molecules को हम लोग आइडियल गैस, आइडियल गैस की तरह मानना है, ठीक है। और यहाँ डिफ्यूज होगा। The speed v of the molecules is limited by the viscous force. Her molecule पे, हर मॉलिक्यूल पर एक विस्कस, अगर मॉलिक्यूल we speed से मूव कर रहा तो हर मॉलिक्यूल पे एक विस्कस फोर्स आएगा माइनस बीटा we. Minus का मतलब कि जो विस्कस, जो फोर्स होगा वो वेलोसिटी के अपोजिट होगा और उसका मैग्नीट्यूड बीटा इंटू we होगा, ठीक है। तो पूछा है कि इनमें से कौन-कौन सा ऑप्शन सही है, चलो करते हैं। तो ये ट्यूब है, इस ट्यूब का cross section S, let से लेफ्ट साइड में प्रेशर कितना है पी वन, तो यहाँ पे फोर्स कितना आएगा पी वन इंटू एस, यहाँ पे फोर्स कितना आएगा पी टू इंटू एस, इधर force P one into S आएगा और इस तरफ जो फोर्स आएगा वो पी टू इंटू एस आएगा, ठीक है। पहले पी वन पी टू निकाल लेते हैं, पी वन और पी टू निकाल लेते हैं। P one equals to, ideal gas की बात करें तो आइडियल गैस के लिए pressure P V equals to कितना होता है एन आर टी, ये एन अलग है, ये एन अलग है, यहाँ पे एन क्या है तो नंबर ऑफ मोल्स, तो नंबर ऑफ मोल्स जो होंगे वो क्या होंगे number of molecules upon Avogadro number. Number of moles क्या होंगे number of molecules into upon Avogadro number, ठीक है। तो आर अपॉन एन ए, तो ये N upon V is equals to R upon N A Boltzmann constant, R upon N A Boltzmann constant, N upon V, N upon V, ठीक है। तो ये जो है, अब इस एन अपॉन we को मैं एन अपॉन we को मैं एन बोल रहा हूं, ध्यान देना ये एन अलग है, इस एन को मैं चलो एन डैश बोल दे रहा हूं, ये एन डैश क्या है नंबर ऑफ मोल्स, और ये एन क्या है N upon N upon V, number of molecules per unit volume, number of molecules per unit volume. तो प्रेशर कितना हो गया एन के टी, एन के टी, ठीक है। तो इस तरह से हमने आइडियल गैस के लिए इक्वेशन निकाल ली, P equals to N K T हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखें, यहाँ पे हर एक मॉल, यहाँ पे, अ, we speed से मॉलिक्यूल्स जा रहे हैं और एक मॉलिक्यूल पे फोर्स कितना आ रहा है beta into V, beta into V, ठीक। तो जो फोर्स आएगा, the force causing the molecules to move across the tube, तो यहाँ जो फोर्स आ रहा है उस फोर्स की वैल्यू कितनी होगी P one S minus P two S. Force जो होगा वो P one S minus P two S होगा। पी वन की वैल्यू क्या होगी, पी वन की वैल्यू क्या होगी N one K T, N one K T, और पी टू की वैल्यू क्या होगी एन टू के टी, है ना। यहाँ पी, पी प्रेशर क्या होगा एन वन के टी, यहाँ प्रेशर क्या होगा एन टू के T, N two K T, temperature T है, इंटू एस, ये फोर्स जिसकी वैल्यू क्या हुई N one minus N two K two into S. तो इसकी वैल्यू क्या हुई, N one minus N two K T into S, और N one minus N two क्या हो, delta N, delta N K T S. K जो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है इसको के बी बोल रहा है, के बी बोल रहा। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन ए बिल्कुल सही हुआ। सिंपल सा क्वेश्चन, ऑप्शन ए सही हुआ। तो इस फोर्स के कारण, जो प्रेशर डिफरेंस के कारण से, प्रेशर डिफरेंस के कारण जो फोर्स आया, उसी फोर्स के कारण से ये मॉलिक्यूल्स लेफ्ट चैम्बर से राइट चैम्बर में मूव कर रही है फोर्स। अच्छा, क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है the force balance, the force balance implies, अगर फोर्स बैलेंस हो रहा है तो क्या ऑप्शन बी सही है? फोर्स बैलेंस का मतलब कि ये जो प्रेशर डिफरेंस के कारण जो फोर्स आया, जिसके कारण से डिफ्यूजन हो रहा है, वो फोर्स और विस्कस फोर्स आपस में बैलेंस हो गए। ठीक है, प्रेशर डिफरेंस वाला फोर्स और विस्कस फोर्स, तो प्रेशर डिफरेंस वाला फोर्स कितना है, delta N K B T S. फिर से लिख रहा हूं मैं, प्रेशर डिफरेंस वाला फोर्स कितना है, delta N Boltzmann constant K B T S, और विस्कस, विस्कस वाला फोर्स कितना होगा, विस्कस वाला फोर्स, एक मॉलिक्यूल का फोर्स कितना होगा, बीटा we, एक मॉलिक्यूल का फोर्स कितना होगा, बीटा we. ऑब्वियसली यहाँ पे कौन से मॉलिक्यूल्स होंगे, एन वन वाले कि एन टू वाले, एन वन वाले, एन वन वाले मॉलिक्यूल्स होंगे। ये एन वन डिफ्यूज कर रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने होंगे, तो एन वन क्या है, number of molecules per unit volume, तो इस ट्यूब के अंदर number of, number of molecules कितने होंगे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने होंगे, तो एन वन इसके अंदर ऑब्वियसली सिर्फ एन वन वाले हैं, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने होंगे, एन वन है, number of molecules per unit volume, तो एन वन को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दूंगा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आ जाएगा। तो इसका वॉल्यूम कितना होगा, इस ट्यूब की लंबाई कितनी एल, एरिया कितना एस, तो इसका वॉल्यूम कितना होगा एस इंटू एल, तो इसके अंदर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने होंगे N one S L, N one S L. तो एक मॉलिक्यूल पे फोर्स कितना है बीटा we, तो एन वन इतने मॉलिक्यूल्स कितने, N one S L molecules पे फोर्स इतना आएगा। तो प्रेशर डिफरेंस वाला फोर्स और विस्कस वाला फोर्स आपस में इस तरह से बैलेंस हुआ। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एस और एस कैंसिल हुआ, तो क्या बचा, delta N K B T, delta N K B T is equals to N one beta V L. बिल्कुल ऑप्शन बी भी मैच कर रहा। प्रेशर डिफरेंस वाले फोर्स को विस्कस फोर्स से मल्टीप्लाई कर दिया, ये एक मॉलिक्यूल का force, total number of molecules, ये आंसर आ गया। Total number of molecules going across the tube per second, unit time में ट्यूब से पर सेकंड कितने मॉलिक्यूल्स जा रहे हैं। ठीक है, सी पे आते हैं, पहले डी बहुत सिंपल क्वेश्चंस को देख लेते हैं। Rate of molecules getting transfer through the tube does not change, बिल्कुल चेंज होगा, क्योंकि जैसे जैसे यहाँ पे पास करेगा तो इनके कंसंट्रेशन का डिफरेंस कम होते जाएगा। कंसंट्रेशन का डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा डिफ्यूजन उतना ही ज़्यादा होगा, और कंसंट्रेशन का जब इसके अंदर मिल जाएगा तो कंसंट्रेशन का डिफरेंस कम होगा, तो डिफ्यूजन जो होगा वो कम होगा, तो रेट ऑफ डिफ्यूजन भी जो होगा वो कम होगा। तो इसलिए ऑप्शन डी गलत है, रेट ऑफ डिफ्यूजन कम होगा। ठीक है, ऑप्शन सी पे आते हैं। Total number of molecules going across the tube per second is, ठीक है, तो यहाँ पे देखो देखें यूनिट टाइम में, यूनिट टाइम में इस ट्यूब के अंदर कितनी लंबाई कवर हो जाएगी? यूनिट टाइम में इस ट्यूब के अंदर कितनी लंबाई कवर हो जाएगी? चलो डी टाइम में, डी टी टाइम में, डी टी टाइम में कितनी लंबाई कवर हो जाएगी? V D T. D T time में मॉलिक्यूल्स, डी टी टाइम में मॉलिक्यूल्स कितनी लंबाई कवर करेंगे? वी डी टी इतनी लंबाई कवर करेंगे। कितना वॉल्यूम कवर करेंगे? V D T into S. तो इस डी टी टाइम में मॉलिक्यूल्स इतनी लंबाई कवर करेंगे, इतना वॉल्यूम कवर करेंगे। तो कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे? इतनी, इस डी टाइम में इतनी लंबाई में कितने वॉल्यूम, कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे? तो इतनी लंबाई इतना वॉल्यूम, वॉल्यूम को अगर एन वन से मैं मल्टीप्लाई कर दूं, ये जो वॉल्यूम आया इसको अगर मैं एन वन से मल्टीप्लाई कर दूं तो इतने टाइम में इतना वॉल्यूम, इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पास कर रहे हैं। फिर से बोल रहा हूँ, इतने टाइम में इतनी लेंथ कवर हो रही, इतना वॉल्यूम कवर हो रहा, और वॉल्यूम को एन वन से मल्टीप्लाई किया, एन वन क्या था? Number of molecules per unit volume, volume से मल्टीप्लाई किया तो इतना वॉल्यूम पास कर रहा है। तो इसका मतलब इतने टाइम में इतना इतना मॉलिक्यूल, इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पास कर रहे हैं डी टाइम में, तो यूनिट टाइम में, यूनिट टाइम में कितने मॉलिक्यूल्स पास कर रहे होंगे? तो यूनिट टाइम में कितने मॉलिक्यूल्स पास डी टाइम में हुआ, तो यूनिट टाइम में कितने मॉलिक्यूल्स पास कर रहे होंगे? डिवाइड कर दूंगा dt से, dt से डिवाइड किया एन वन वी एस, इतने मॉलिक्यूल्स जो हैं वो यूनिट टाइम में पास कर रहे होंगे। ठीक है, तो कोई बात नहीं, ये सही है, ऑप्शन मैच नहीं कर रहा क्योंकि ऑप्शन we नहीं दिया, लेकिन एक काम करें, यहाँ से भी हमने वी निकाला था, ये इस, इसी क्वेश्चन से वी निकाल के इसमें पुट कर दें, ये N one into S V, V की वैल्यू कितनी है, वी कितना है, डेल्टा एन के बी, ये एस और एस तो पहले ही कैंसिल हो चुका है, तो वी की वैल्यू क्या है, delta N K B T, delta N K B T upon beta N one L. ठीक, तो N one N one cancel हो गया, क्या आ गया आंसर, देखते हैं क्या आंसर मैच कर रहा क्या, एन वन कैंसिल हो गया, आंसर डेल्टा एन, हाँ तो आंसर क्या हुआ, डेल्टा एन अपॉन एल, ये, ये टी की बजाय ऑप्शन एल है, एल।
हाँ देखिए, तो delta N upon L, delta N upon L, K B T, K B T upon beta, बिल्कुल इंटू एस, बिल्कुल आंसर मैच कर रहा है ये, तो आंसर सी भी जो है वो सही है। समझ गए? इतने टाइम में इतना मॉलिक्यूल, तो यूनिट टाइम में इतना मॉलिक्यूल, यहाँ वी, यहाँ से वी निकाल के यहाँ पुट कर देंगे, आ गया हमारा आंसर। तो इस तरह से ऑप्शन सी भी मैच कर गया, ए बी सी और डी तो गलत है ही। और वैसे भी तुम देख लो ये क्या है, यूनिट टाइम में इतने मॉलिक्यूल पास कर रहे हैं, तो ये क्या हो गया, the rate of, the rate of diffusion. अरे यूनिट टाइम में इतना मॉलिक्यूल पास किया तो द रेट ऑफ डिफ्यूजन हो गया, और the rate of diffusion delta N पे डिपेंड कर रहा है, और डेल्टा एन धीरे धीरे कम होगा, ऑब्वियसली एन वन और एन टू के बीच का डिफरेंस जो है धीरे धीरे कम होगा, और डेल्टा एन ये रेट हो गया और डेल्टा एन है तो रेट डेल्टा एन पे डिपेंड कर रहा, डेल्टा एन कम हुआ तो रेट भी कम होगा, इसलिए ऑप्शन डी जो है वो गलत हुआ। ठीक, अब बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। देखें ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कहता है, एक स्केल है, एक स्केल है, मीटर स्केल 100 सेंटीमीटर की, दो फिंगर, लेफ्ट वाली फिंगर, ये मैं लेफ्ट वाली फिंगर यहाँ पे है, लेफ्ट फिंगर 0 सेंटीमीटर पे है और राइट फिंगर 90 सेंटीमीटर पे है। लेफ्ट फिंगर 0 सेंटीमीटर पे है, राइट फिंगर 90 सेंटीमीटर पे है, 100 सेंटीमीटर, तो ऑब्वियसली ये कितना रहा होगा, 10 सेंटीमीटर। ठीक है, तो जो ये इसका सेंटर होगा, इसके सेंटर से अभी ये दूरी कितनी होगी, 40 सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसको हटाओ एक बार। तो एक फिंगर स्केल है, एक फिंगर जैसे ऐसा स्केल समझ लो, ठीक है, तो दोनों फिंगर पे ये स्केल रखी गई है, एक फिंगर एंड पे है और एक यहाँ पे है। फिर 40 तो ऑब्वियसली 50 सेंटीमीटर हुआ। बताओ कौन सा नॉर्मल फोर्स ज़्यादा होगा, नॉर्मल फोर्स कौन सा ज़्यादा होगा, एन वन कि एन टू? जो सेंटर ऑफ मास के नज़दीक होगा, ये सेंटर ऑफ मास है, ये पूरा 50 होगा, जो सेंटर ऑफ मास के नज़दीक होगा वो नॉर्मल ज़्यादा होगा, तो एन टू ज़्यादा होगा और एन वन क्या होगा, कम। अब होगा क्या, तुम कभी ट्राई करना घर पे, तुम, तुम कभी भी ट्राई करना, अगर तुमने दोनों फिंगर सिमेट्रिकली, दोनों फिंगर को तुमने सिमेट्रिकली नहीं रखा है, कोई सेंटर्स दूर है कोई पास है, तुम चेक कर लेना, तुम देख लेना, तुम मूव कराओगे तो कोई एक मूव करेगा फिर दूसरा, देखो ध्यान से अगर तुम देखो मेरे हाथ को, ठीक है, देखो मैं दोनों मूव कराना चाहूँ लेकिन दोनों मूव नहीं कर रहे, कोई एक मूव करेगा, एक लिमिट तक एक मूव करेगा, उसके बाद दूसरा फिर से देखना, कोई एक लिमिट तक एक मूव करेगा, उसके बाद दूसरा मूव करना स्टार्ट कर देगा और फाइनली दोनों सेंटर पे मिल जाएंगे। ऐसा इस क्वेश्चन में नहीं कह रहा है कि दोनों सेंटर मिल जाएंगे, फाइनली दोनों सेंटर पे मिलेंगे ही मिलेंगे। सेंटर मतलब सेंटर ऑफ मास पे मिलेंगे। तुम देख लो सामने मैंने एक्सपेरिमेंट भी कर रहा हूँ, दोनों देखो, दोनों फिंगर नहीं मूव कर, एक मूव किया फिर दूसरा मूव किया, फिर एक रुक जाएगा, फिर दूसरा मूव किया, फिर एक मूव कर, फाइनली दोनों सेंटर पे आके मिल जाएंगे, दोनों एक साथ मूव नहीं करेंगे। ठीक है, ऐसा क्यों? यहाँ पर देखो, यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन अलग दिया है, कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन अलग है। म्यू एस ये पॉइंट फोर जो है वो दोनों के लिए म्यू एस है, दोनों फिंगर के लिए म्यू एस है, और पॉइंट थ्री टू दोनों के लिए म्यू के है। और ऑब्वियसली एन वन और एन टू में एन वन जो होगा वो ज़्यादा होगा और एन टू क्या होगा कम, और N one plus N two जो होगा वो एम जी के बराबर होगा। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि पहले लेफ्ट फिंगर स्लाइड की, लेफ्ट फिंगर स्लिप की, राइट फिंगर स्लिप नहीं किया। Both the finger slowly towards the centre, दोनों को हम लोग चाह रहे हैं मूव कराना सेंटर की तरफ, दोनों। Initially only the left finger slips, scale के रेस्पेक्ट में सिर्फ, स्केल के रेस्पेक्ट में सिर्फ लेफ्ट स्लिप किया, राइट स्लिप नहीं किया। तो देखो लेफ्ट स्लिप किया, राइट स्लिप नहीं किया, इसका मतलब राइट वाले राइट स्लिप नहीं किया, इसका मतलब इस फिंगर पे, इस फिंगर पे काइनेटिक फ्रिक्शन किधर आएगा, इस फिंगर पे काइनेटिक फ्रिक्शन लेफ्ट आएगा। फिंगर राइट स्लिप कर रही तो फिंगर पे काइनेटिक किधर आएगा, लेफ्ट। तो स्केल पे जो काइनेटिक आएगा वो किधर आएगा, राइट। और स्केल पे जो काइनेटिक फ्रिक्शन होगा वो कितना होगा, म्यू इंटू एन वन। और ये यहाँ पर स्लिपिंग नहीं हो रही, स्टार्टिंग में यहाँ स्लिपिंग नहीं हो रही थी, यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स जो होगा वो काइनेटिक नहीं, वो क्या होगा, स्टैटिक। अब देखो जैसे जैसे ये राइट जाएगा ऑब्वियसली स्टैटिक होगा। अब जैसे जैसे राइट जाएगा, फिंगर राइट जाएगा, एन वन की वैल्यू बढ़ेगी, क्योंकि एन वन सेंटर के नजदीक आएगा, एन वन की वैल्यू बढ़ेगी तो म्यू एन वन की वैल्यू बढ़ेगी। ऑब्वियसली स्केल जो है, जो स्केल है वो मूव नहीं कर रहा, स्केल मूव नहीं कर रहा, स्केल स्टेशनरी है, तो जो एफ एस है एन वन बढ़ेगा तो म्यू एन वन बढ़ेगा, और म्यू एन वन बढ़ेगा तो एफ एस की वैल्यू, स्टैटिक की वैल्यू बढ़ती जाएगी। Static is the self adjusting force, static अपने आप को एडजस्ट करता रहेगा। अभी मान लो ये वैल्यू फोर्टी है तो ये वैल्यू भी कितनी होगी, फोर्टी, और जैसे जैसे पास आएगा एन वन की वैल्यू बढ़ेगी तो ये म्यू एन वन बढ़ेगा तो एफ एस भी बढ़ेगा, एफ एस बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो ये पास आता गया, समझना अच्छा क्वेश्चन है, ये पास आता गया, पास आता गया, तो इस एफ एस की वैल्यू बढ़ती गई, बढ़ती गई, लेकिन एफ एस की वैल्यू एक लिमिट तक बढ़ सकती है। एफ एस की वैल्यू की मैक्सिमम, एफ एस की मैक्सिमम वैल्यू जो हो सकती है वो कितनी हो सकती है, mu S into N two. Obviously ये जो म्यू होगा वो म्यू के इंटू एन वन होगा। चलो म्यू की वैल्यू मैं यहाँ रख, रख ही देता हूँ ना, यहाँ म्यू जो रखता हूँ वो point three two into N one रख देता हूँ। ठीक है, तो स्लिप किया, स्लिप किया, स्लिप किया, कब तक, जब तक एफ एस की बढ़ते बढ़ते वैल्यू एफ एस मैक्स के बराबर ना हो जाए। तो ये स्लिप करते करते ये यहाँ पहुँच गया, यहाँ कहीं पहुँच गया।
और अब ये डिस्टेंस जो है वो एक्स हो चुका है, और इस वक्त, इस वक्त इतना हो चुका है एक्स, ये mu k into N one, mu k into N one ये है, यहाँ पे देखो mu k into N one point three two N one इतना हो गया कि अब ये एफ एस यहाँ पे बढ़ते बढ़ते एफ एस मैक्स के बराबर हो गया, और अगर ये एफ एस बढ़ते बढ़ते एफ एस मैक्स के बराबर हो गया तो उसकी वैल्यू जो होगी वो कितनी होगी, mu S into N two होगी, इसकी value mu S into N two होगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर ऑब्वियसली बस अब ये काइनेटिक एन वन बढ़ने से काइनेटिक बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, तो स्टैटिक बढ़ता गया, अब स्टैटिक बढ़ते बढ़ते मैक्सिमम के बराबर हो गया। बस अब इसके बाद, अब इसके बाद इसका स्लिप करना, क्योंकि अब बस ये मैक्सिमम स्टैटिक है और नहीं बचा पाएगा, अब ये स्लिप करना स्टार्ट कर देगा, अब राइट स्लिप करेगा। तो यहाँ पे नेट फोर्स जीरो करता हूँ मैं, point three two N one is equals to mu S, mu S कितना है point four N two, point four N two लिखा, और सेंटर ऑफ मास के अबाउट नेट टॉर्क जीरो करूंगा, नेट सेंटर ऑफ मास के अबाउट इस फ्रिक्शनल फोर्स का टॉर्क क्या होगा जीरो, एन वन और एन टू का टॉर्क आएगा, एन वन का टॉर्क जितना क्लॉकवाइज, एन टू का होता है एंटी क्लॉकवाइज, एन वन का टॉर्क कितना होगा एन वन इंटू एक्स, और एन टू का टॉर्क जो होगा वो कितना होगा N two into forty, divide कर देना, डिवाइड कर देना, N one cancel, N two cancel, divide कर देना, यहाँ पर तुम देख लो, दिख रहा साफ साफ, और ये पॉइंट पॉइंट कैंसिल कर दोगे तो यहाँ फोर्टी आएगा, फोर्टी फोर्टी भी कैंसिल, तो x equal to thirty two आ गया। यहाँ पे आपको एन वन और एन टू कितना है उसको निकालने में टाइम बर्बाद बिल्कुल मत करना, जरूरत नहीं है एन वन एन टू निकालने की, ठीक है। यहाँ पे तुम नेट फोर्स, ये ऑब्वियसली ये फोर्स ये फोर्स बराबर हो चुका है, और टॉर्क जीरो किया, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई थर्टी टू। अब हमारे लिए एक्स नोन हो चुका है, एक्स थर्टी टू आया, ठीक। अब ये और राइट नहीं जाएगा, अब ये स्लिप करेगा, क्योंकि मैक्सिमम इतना बचा सकता था, इसके बाद तो इसकी स्लिपिंग स्टार्ट होगी। अब इसकी स्लिपिंग स्टार्ट होगी और ये रुक जाएगा, और ये रुक गया तो अब इसके ऊपर फ्रिक्शनल फोर्स जो होगा अब कौन सा, ये स्टैटिक होगा, और ये मूव करना स्टार्ट करेगा तो यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स जो होगा वो काइनेटिक होगा, और काइनेटिक की वैल्यू कितनी होगी point three two into N two, kinetic जो होगा वो point three two into N two होगा। अब ये पास आएगा, अब इसके पास आने से N two obviously net force zero है, F S point three two N two के बराबर होगा, जैसे जैसे पास आएगा एन टू बढ़ेगा तो एन टू बढ़ेगा तो एफ एस बढ़ेगा, एफ एस बढ़ेगा। अब ये पास आता गया, अब ये फिंगर यहाँ पे पास आते आते फिंगर लेट से यहाँ पे आ गया, ठीक है, ये एन टू है और ये point three two N two है, और ये फिंगर कितना पास आया, एक्स आर, फिंगर यहाँ तक आ चुका है, एक्स आर तक आ चुका है। अब ये इतना ज़्यादा हो चुका है कि एफ एस जो है वो एफ एस मैक्सिमम के बराबर हो चुका है। जैसे जैसे पास आ रहा है एफ एस की वैल्यू बढ़ेगी, लेकिन एफ एस की वैल्यू एक लिमिट तक बढ़ सकती है, कितना, म्यू इंटू एन वन। तो यहाँ जो एफ एस की वैल्यू हो गई मैक्सिमम हो गई कितना, म्यू इंटू एन वन, और म्यू कितना है point four, point four into N one हो गई। तो ये value point four into N one हो गई। अब यहाँ पे वही काम करें, यहाँ पे नेट फोर्स जीरो कर दूँ मैं, नेट फोर्स जीरो कर दूँ, ठीक है, तो नेट फोर्स जीरो किया तो point four into N one is equals to point three two into N two, जैसे यहाँ किया था वही काम यहाँ किया, ठीक है। फिर सेंटर ऑफ मास के बाद नेट टॉर्क जीरो कर देंगे, जितना क्लॉकवाइज टॉर्क उतना anti clockwise torque. N one का टॉर्क का कितना आएगा, N one into thirty two, और एन टू का टॉर्क कितना आएगा, N two into X R, N two into X R divide कर दो, डिवाइड कर दो तो फोर्टी, अरे पॉइंट बिठा देना तो फोर आएगा forty upon thirty two is equals to thirty two upon X R. Solve कर लेना, यहाँ से एक्स आर की वैल्यू आएगी, वही पूछा था एक्स आर, एक्स आर आ गया, सॉल्व करने पे एक्स आर की वैल्यू क्या आएगी twenty five point six zero. Clear हो गया, ठीक। मतलब एक फिंगर पे काइनेटिक आएगा, एक पे स्टैटिक आएगा, काइनेटिक बढ़ेगा, स्टैटिक बढ़ेगा, बढ़ेगा, कब तक एक फिंगर मूव करेगा, जब तक काइनेटिक बढ़ते, काइनेटिक के बढ़ने से स्टैटिक बढ़ेगा, और स्टैटिक बढ़ते बढ़ते जब मैक्सिमम स्टैटिक के बराबर होगा तब जाके वहाँ तक मूव होगा। काइनेटिक बढ़ते बढ़ते एफ एस मैक्स के बराबर हो गया सेकंड फिंगर के। फर्स्ट फिंगर का काइनेटिक बढ़ते बढ़ते सेकंड फिंगर के एफ एस मैक्स के बराबर हुआ। यहाँ पे बिल्कुल भी आपको एन वन और एन टू निकालने की जरूरत नहीं। तुम देखो मैंने इस तरह सॉल्व किया है कि आपको एन वन और एन टू अलग से निकालने की जरूरत नहीं पड़ रही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कह रहा है कि एक, एक यहाँ पे ग्लास, ग्लास कंटेनर है, ठीक है, और इसमें मतलब जो कंटेनर का टॉप है उससे भी एच हाइट के ऊपर लिक्विड आ गई है due to surface tension. Surface tension के कारण से जो टॉप था उससे भी एच हाइट ऊपर जो है वो लिक्विड आ चुकी है, लेकिन ये एच मैक्सिमम है, मैक्सिमम एच की वैल्यू है, ठीक है। तो ही पूछा है कि ये मैक्सिमम एच कितना हो सकता है, मैक्सिमम एच कितना हो सकता है, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है अगर और हाइट बढ़ाएँगे तो अब वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, सरफेस टेंशन वाला फोर्स बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। तो क्या लिखा है, when the pressure of water at the bottom of this disc, यहाँ पे बॉटम ऑफ this disc, यहाँ पे इसको डिस्क की तरह मान रहा है, when the pressure of water at the bottom of this disc exceed what can be withstood due to surface, भाई एक लिमिट तक सरफेस टेंशन कहाँ से कंटेनर के टॉप के बाद भी लिक्विड आ गई लेकिन सरफेस टेंशन एक लिमिट तक ही लिक्विड को ले सकता है, और वो हाइट कितनी है, एच। तो पूछा है कि इस एच की वैल्यू कितनी होगी, तो सरफेस टेंशन कहाँ से एक्सेस प्रेशर कितना आएगा, सरफेस टेंशन कहाँ से एक्सेस प्रेशर कितना आएगा, टू, ये सेमी सर्कल है, सेमी सर्कल है, तो सरफेस टेंशन कहाँ से एक्सेस प्रेशर कितना आएगा, टू टी बाई are. और इस एच के कारण से बॉटम पे प्रेशर कितना आएगा, एक्सेस, एक्सेस प्रेशर एच के कारण से, एच के कारण से कितना एक्सेस प्रेशर आएगा, रो जी एच। और सरफेस टेंशन कहाँ से कितना होगा, टू टी बाई are. और ये देखो आर इक्वल टू कितना हो जाएगा यहाँ पे, आर इक्वल और दोनों को बराबर कर देंगे। ऑब्वियसली सरफेस टेंशन का एक्सेस प्रेशर हाइट के प्रेशर से इतना इक्वेट हुआ, इतनी हाइट बैलेंस कर सकता है। और आर इक्वल टू क्या रख देंगे, एच बाई टू। Are हमने एच बाई टू कर दिया, इसको रो जी एच के बराबर कर दिया, सॉल्व करें ना, सब कुछ गिवन है, एच निकल जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था, आ गया आंसर। ठीक, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखें क्या कहता है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। देखो अगर तुमने ध्यान से स्टार्टिंग में ये लाइन नहीं पढ़ी, ये लाइन नहीं पढ़ी तो सब गड़बड़ हो जाएगा। हम लोग जल्दबाजी में क्वेश्चन पढ़ते हैं और हमें लगता है कि ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि स्टार्टिंग में इलोंगेशन नेग्लिजिबल है। ऐसा जल्दबाजी में लगता है कि क्वेश्चन में कह रहा है कि इलोंगेशन नेग्लिजिबल है, जबकि ऐसा नहीं है। इलोंगेशन नेग्लिजिबल नहीं है, पूरी पूरी लेंथ ही नेग्लिजिबल है, पूरी स्प्रिंग की लेंथ ही नेग्लिजिबल है, ये कह रहा है। ऑब्वियसली इलोंगेशन अनस्ट्रेस्ड है, अनस्ट्रेस्ड है तो इलोंगेशन तो जीरो है ही, इलोंगेशन जीरो है। मान लो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि स्टार्टिंग में ये स्प्रिंग है, इसमें तो इलोंगेशन है ही नहीं, लेकिन स्प्रिंग की जो ये इनिशियल लंबाई है एल नॉट, वो भी लगभग जीरो है, वो भी नेग्लिजिबल है, बहुत कम है, वो भी इनिशियल लंबाई भी जीरो है, है कुछ नेग्लिजिबल है, ऐसा क्वेश्चन में कह रहा। ठीक है, तो क्वेश्चन में कह रहा कि स्प्रिंग का, यहाँ पे देख सकते हैं, स्प्रिंग का एक एंड जीरो कॉमा जीरो पे है, स्प्रिंग का लेफ्ट वाला एंड जीरो कॉमा जीरो पे फिक्स है, फिक्स है, ठीक, और ये स्प्रिंग की लंबाई नेग्लिजिबल है। लेकिन जब हमने यहाँ पर इधर एक पॉइंट चार्ज क्यू है, स्प्रिंग के लेफ्ट हैंड फिक्स हुआ, राइट हैंड पे एक पॉइंट चार्ज क्यू रखा और लेफ्ट हैंड पे जब डायपोल रखा तो इस डायपोल और इस पॉइंट चार्ज के बीच में रिपल्शन होगा, और रिपल्शन होने के कारण से उसकी लंबाई, स्प्रिंग की लंबाई नेग्लिजिबल से एल हो जाएगी। अगर स्प्रिंग की लंबाई नेग्लिजिबल से एल हो गई तो स्प्रिंग के अंदर इलोंगेशन कितना हुआ? स्प्रिंग की लंबाई पहले जब ये नहीं था, जब ये डायपोल नहीं था तो ये अनस्ट्रेस था और अनस्ट्रेच की लंबाई नेग्लिजिबल थी। डायपोल आया, रिपल्शन हुआ, इलोंगेट होके, इलोंगेट होके लंबाई एल हो गई, तो इलोंगेशन कितना हो गया? भाई सिंपल सी बात है, मान लो पहले लंबाई कितनी थी एल नॉट, अब लंबाई एल हो गई तो इलोंगेशन कितना होगा एल माइनस एल नॉट, लेकिन ये एल नॉट नेग्लिजिबल था, अगर एल नॉट नेग्लिजिबल है तो एल माइनस एल नॉट भी एल के बराबर होगा। मतलब स्प्रिंग की लंबाई भी क्या होगी? एल, और इलोंगेशन भी क्या होगा? एल, क्योंकि इनिशियल लंबाई कितनी है? नेग्लिजिबल। तो इसका मतलब यहाँ पर मैं ये इक्विलिब्रियम में आ चुका है, डायपोल रखा, क्वेश्चन में कह रहा है कि डायपोल के रखने से एल डिस्टेंस दूर, जब स्प्रिंग भी लंबाई एल हो गई तब जाके चार्ज इक्विलिब्रियम पे आया। एल स्प्रिंग की लंबाई भी है और एल इलोंगेशन भी है, ये इस क्वेश्चन का मेन पॉइंट था, ठीक है, जो उसमें गलती होती है। तो यहाँ पे स्प्रिंग पे फोर्स कितना होगा, अगर ये इक्विलिब्रियम है तो यहाँ पे स्प्रिंग द्वारा लगाया गया फोर्स कितना होगा, के इंटू इलोंगेशन, और के इंटू इलोंगेशन क्या होगा, एल। एल स्प्रिंग की लंबाई भी है और एल, एल इलोंगेशन भी है। और यहाँ पे इलेक्ट्रिक फोर्स कितना होगा, इलेक्ट्रिक फोर्स होगा क्यू इंटू ई। ई कौन पैदा किया, ये डायपोल पैदा किया, और एक डायपोल यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा करेगा उसकी वैल्यू क्या होगी, उसकी जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, K two P upon L cube, upon L cube. हाँ, तो ये डायपोल यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा करेगा उसकी वैल्यू होगी, होता है एक डायपोल के कारण से डायपोल एक्सिस पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो K two P upon L cube होगी। हाँ, तो क्वेश्चन में कह रहा कि पहले ये अनस्ट्रेस था, यहाँ पे डायपोल रखने से एल लंबाई दूर ये इक्विलिब्रियम पे आया, इक्विलिब्रियम पे आया तो इसका मतलब स्प्रिंग फोर्स इस इलेक्ट्रिक फोर्स से बैलेंस हो रहा होगा। स्प्रिंग फोर्स की वैल्यू कितनी है, के एल, और इस इलेक्ट्रिक फोर्स की वैल्यू कितनी है, इस इलेक्ट्रिक फोर्स की वैल्यू कितनी है, क्यू, क्यू टू क्यू। इस इलेक्ट्रिक फोर्स की वैल्यू क्या है, two K Q P upon L cube, two K Q P upon L cube. ये फर्स्ट इक्वेशन इक्विलिब्रियम है। अब क्वेश्चन में कह रहा है अब इस स्प्रिंग को हमने खींचकर, अभी इक्विलिब्रियम में है, अब इस पॉइंट चार्ज को हमने खींच के छोड़ दिया और खींच छोड़ने से अभी ऑसिलेट कर रहा है तो उसका टाइम पीरियड कितना होगा, उसका टाइम पीरियड कितना होगा। चलो, तो ये स्प्रिंग था, यहाँ से हमने एक्स यहाँ से हमने डेल्टा एल डिस्टेंस खींच के छोड़ दिया, डेल्टा एल डिस्टेंस खींच के छोड़ दिया, अभी ऑसिलेट करने लगा, ठीक है। तो मैं ये एक्स ले रहा हूं भाई, ये इसका इक्विलिब्रियम पोजीशन था, यहाँ से हमने डेल्टा एल खींचा, डेल्टा एल खींच कर छोड़ दिया, तो अब ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा है। तो बीच में मैं कोई जनरल पॉइंट एक्स ले रहा हूँ, जीरो मीन और एक्सट्रीम के बीच में एक कोई पॉइंट लिया एक्स, दूरी जब एक्स पे है। हाँ, तो देखो तो यहाँ पहुँच चुका है, ये एक फिक्स्ड एंड है, यहाँ पे डायपोल पी रखा हुआ है पी, और यहाँ पे चार्ज ये क्यू यहाँ पे आ चुका है। तो अब यहाँ पे स्प्रिंग फोर्स जो होगा वो कितना होगा, के एल प्लस एक्स। क्यों? अरे पहले से स्प्रिंग फोर्स कितना था, के एल, इलोंगेशन कितना और बढ़ गया, ये मीन पोजीशन है, ये मीन पोजीशन है, और मीन से कितना और इलोंगेटेड है एक्स, तो नेट इलोंगेशन कितना हो गया एल प्लस एक्स। अब ये स्प्रिंग फोर्स हो गया और इलेक्ट्रिक फोर्स भी चेंज हो चुका होगा। इसको मैं एफ ई को एफ ई डैश लिख रहा हूँ, पहले यहाँ एफ ई था, फर्क क्या है कि पहले ये दूरी क्या होती है डायपोल और क्यू की दूरी, पहले दूरी क्या थी एल, अब दूरी एल की जगह क्या हो चुकी है, अब दूरी, अरे पहले दूरी एल थी, इलोंगेशन एक्स हो गया, तो अब दूरी कितनी होगी L plus X, L plus X. Obviously तुम देखो ये वाला फोर्स घटा और ये फोर्स बढ़ा, तो नेट फोर्स किधर हुआ टुवर्ड्स सेंटर। दूरी बढ़ने से इलेक्ट्रिक फोर्स घटेगा लेकिन स्प्रिंग फोर्स बढ़ गया, तो नेट फोर्स, नेट फोर्स कितना आया K L plus X minus F E dash. F E dash यही एफ ई की बस एल की जगह एल प्लस एक्स कर दो, क्यू के टू पी, बस एल की जगह मैंने एल प्लस एक्स क्यूब कर दिया। ये देखो ये आ गया नेट फोर्स, ठीक है, ये हमारा नेट फोर्स आ गया। तो क्वेश्चन में पूछा है कि अब ऑब्वियसली ये मेन पोजीशन है, इसको हमने एक्स खींच के छोड़ दिया है, ये ऑसिलेट कर रहा, तो टाइम पीरियड निकालना है। तो देखते हैं कि पहले एसएचएम कर रहा है कि नहीं। अगर हमने प्रूव कर दिया कि net force proportional to minus X, तो एसएचएम करेगा, जिसका टाइम पीरियड क्या होगा two pi under root M upon K. निकालते हैं हम लोग, तो F net is equals to, यहाँ पे मैं क्या लिखूं, नेट फोर्स इक्वल्स टू, यहाँ मैंने क्या लिखा के एक्स, के एल, के एल को क्या लिख दूं यहाँ से, फर्स्ट इक्वेशन देखो, स्टार्टिंग में स्प्रिंग फोर्स, ये इक्विलिब्रियम था, इक्विलिब्रियम था, स्प्रिंग फोर्स इलेक्ट्रिक फोर्स से बैलेंस हुआ, ठीक है, ये के एल था, K X plus K L minus K L को, एक काम करो तुम, के एल को मैं क्या लिख दूं, के एल को लिख दिया two K Q P upon L cube, और ये कितना है वही क्यू के टू पी, सब कुछ वही है, बस एल क्यूब की जगह एल प्लस एक्स का क्यूब है। देखो यहाँ, तो यहाँ चलो इसी से करता हूँ, F net equals to K X plus, यहाँ से मैंने two K Q P L cube common लिया, तो यहाँ क्या बचेगा वन, यहाँ से एल क्यूब कॉमन लोगे तो नीचे क्या, ये सब कुछ बाहर निकल गया, यहाँ एल क्यूब कॉमन तो ब्रैकेट में क्या बचेगा नीचे one plus X upon L के पावर थ्री। अब इसको ऊपर ले जाओगे तो जो इसको ठीक इसी चीज़ को ऊपर ले जाओगे तो ये ब्रैकेट में क्या आ जाएगा one plus X upon L power minus three, ये आ गया, ठीक है। एक्स, एक्स जो है वो क्वेश्चन में कह रहा है एल से बहुत कम है, एक्स एल से बहुत कम, तो बाइनोमियली एक्सपेंड करें और हायर टर्म्स को नेग्लेक्ट करें, तो इस तरह से जो एफ नेट आया उसकी वैल्यू कितनी आई K X plus two K Q P L cube, और यहाँ क्या आएगा जब इसको ये माइनस थ्री एक्स आ जाएगा और minus one one cancel, minus minus क्या हो जाएगा, plus three x upon L, ये आ गया थ्री एक्स अपॉन एल, ठीक है, ओके, ये आ गया। अब तुम ऊपर देखो, तुम यहाँ पे देख सकते हो जब इक्विलिब्रियम में था तो इस स्टार्टिंग में जब इक्विलिब्रियम में था तो ये स्प्रिंग फोर्स इस इलेक्ट्रिक फोर्स से बैलेंस हुआ था, ठीक है। तो इसका मतलब two K Q P upon L cube, two K Q P upon L cube को मैं क्या लिख सकता हूँ, के एल, तो इसको मैं क्या लिख दूंगा, के एल, ये पूरा के एल है, एल और एल कैंसिल हो जाएगा, एल और एल कैंसिल हो जाएगा तो कितना आ जाएगा थ्री के एक्स, और थ्री के एक्स प्लस के एक्स ये कितना हो गया फोर के एक्स, ये फोर के एक्स हो गया, तुम देख सकते हो फोर के एक्स, ये के एल हुआ, एल कैंसिल, तो ये फोर के एक्स और नेट फोर्स प्रोपोर्शनल टू क्या हो गया एक्स, तो कंफर्म है कि ये कंफर्म होता है कि ये एस एच एम करेगा जिसका टाइम पीरियड जो होगा, जिसका टाइम पीरियड कितना होगा टू पाई अंडर रूट, हमें टाइम पीरियड निकालना है कि फ्रीक्वेंसी निकालनी है, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी निकालनी है। तो फ्रीक्वेंसी जो होती है वो क्या होता है, जो फ्रीक्वेंसी होगी one upon two pi under root K upon M, K क्या होता है कांस्टेंट, फोर के अपॉन एम, फोर के अपॉन एम, क्या आ गया आंसर। तो यहाँ पे फोर और फोर कैंसिल, फोर बाहर निकला, टू टू कैंसिल, यहाँ क्या बचेगा पाई। तो पूछा कि डेल्टा, इस डेल्टा की वैल्यू तुम देख सकते हो, पूछा कि इस डेल्टा की वैल्यू क्या होगी, डेल्टा की वैल्यू क्या होगी पाई, पाई का मतलब क्या होगा थ्री पॉइंट वन फोर। तो स्टार्टिंग में हमने, एक सेकेंड, स्टार्टिंग में तुम देखो, स्टार्टिंग में हमने इलेक्ट्रिक फोर्स को इक्विलिब्रियम के वक्त के एल से बैलेंस किया, फिर ऑसिलेट कराया, एक्स से खिसका दिया इतना, ये एक्स, फिर नेट फोर्स निकाला, net force, net force solve किया, ये आंसर आ गया। ठीक है, तो बढ़ते हैं अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ पे देखो, ये पीवी डायग्राम मैंने ड्रॉ किया है, यहाँ पर मैंने पीवी डायग्राम को ड्रॉ किया है। ठीक है, ये क्वेश्चन में फिगर नहीं दिया था, मैंने ड्रॉ किया यहाँ पर। क्वेश्चन में कह रहा है गैस है, वन मोल गैस, वन मोल गैस है, हीलियम गैस है, ठीक है। इनिशियल प्रेशर इनिशियल प्रेशर P1 है और इनिशियल वॉल्यूम V1 है। इसको आइसोथर्मली एक्सपेंड किया और वॉल्यूम फोर we one हो गया। अगर वॉल्यूम फोर we one हो गया तो प्रेशर P1 by four होगा, क्योंकि PV constant होता है आइसोथर्मल में। तो वॉल्यूम अगर फोर टाइम्स तो प्रेशर क्या हो गया, वन बाई फोर टाइम्स। फिर इसको एडियाबेटिकली पहले आइसोथर्मली और बाद में एडियाबेटिकली इसको एक्सपेंड किया गया और एडियाबेटिक एक्सपेंशन में इसका वॉल्यूम थर्टी टू we one हो गया। थर्टी टू we one हो गया तो अब यहाँ पे हम लोग क्या लगाएंगे, यहाँ से यहाँ तक PV raise power gamma equals to adiabatic में P, P V raise power gamma, gamma helium है मोनोटॉमिक, और मोनोटॉमिक का गामा कितना होता है फाइव बाई थ्री। तो P one P one V one raise power gamma is equals to P two is equals to P two V two raise power gamma. ठीक है, तो यहाँ से we one और we one वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा, बाकी तो कैलकुलेशन है, तुम कैलकुलेशन कर लेना। जो पी टू आएगा वो पी वन अपॉन कुछ आएगा, कितना आएगा निकाल लेना, अ, eight thirty two into four one twenty eight आ रहा है कैलकुलेशन में। अरे कैसे भाई, यहाँ से फोर और फोर कैंसिल होगा, क्या बचेगा एट, एट के पावर फाइव बाई थ्री, ठीक है, और फिर ये आ जाएगा। तुम कर ला-, कर लेना calculation, P two equals to, तो यहाँ पे पी टू भी आ गया, तो यहाँ का प्रेशर कितना आ गया, यहाँ का प्रेशर आ गया पी वन अपॉन, लिखा है, चलो यहाँ लिखा है P one upon one twenty eight. तो पूछा है कि पहले आइसो का वर्क निकालते हैं, तो हमें पता है कि आइसोथर्मल का वर्क होता है, आइसो का वर्क होता है N R T L N V two upon V one, N R T L N V two upon V one, तो V two upon V one तो फोर हो गया, जो V two, V two upon V one, तो पहले तो ये चीज़ फोर हो गई, ये फोर हो गया एन आर टी, तो पी वन we one, यहाँ से यहाँ तक टेम्परेचर क्या है सेम, तो P one V one, P V equals to N R T, तो P one V one equals to क्या होगा एन आर टी, तो एन आर टी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एन आर टी को यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं पी वन we one, तो ये आइसोथर्मल का वर्क आ गया। एडियाबेटिक का वर्क क्या होता है, एडियाबेटिक का वर्क होता है फार्मूला ये होता है P one V one minus P two V two upon gamma minus one, ये फार्मूला होता है। तो एडियाबेटिक के लिए ये पी वन है, ये we one है, ये पी टू है, ये we to है, तो पी वन क्या रख देंगे, तो एडियाबेटिक का निकाल लेना, एडियाबेटिक के लिए एडियाबेटिक का वर्क निकाला जाए, तो एडियाबेटिक का वर्क क्या होगा, देखो पी वन we one P one V one minus P two V two, P two V two upon gamma minus one, बस। और फिर से जहाँ पी वन वी वन होगा वहाँ क्या कर देना, N R T, N R T, या पी वन वी वन देना, पी वन वी वन ही रहने देना, यहाँ भी पी वन। अब इसको डिवाइड कर देना तो P one V one common होकर कैंसिल हो जाएगा, आ जाएगा आंसर, जो भी आंसर आना है आ जाएगा। ठीक है, हो गया, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 में कह रहा है कि एक रेजोनेंस ट्यूब है, इसके ऊपर एक ट्यूनिंग फॉर्क है और अभी ये रेजोनेंस में है। मान लो इस ट्यूनिंग फॉर्क की फ्रीक्वेंसी कितनी है, न्यू नॉट, इसकी फ्रीक्वेंसी न्यू नॉट है और यहाँ पे वाटर का लेवल है, वाटर का लेवल है, ठीक है, ठीक। तो लेट्स से अभी इसकी लंबाई जो है, जो एयर कॉलम है, इस रेजोनेंस ट्यूब में जो एयर कॉलम है उसकी लंबाई कितनी है, एल, ठीक। और ये रेजोनेंस हो रहा है, रेजोनेंस हो रहा है तो इसकी रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी क्या होगी, इसकी रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी मान लो कितनी हो गई, we upon four L. इसकी जो रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी होगी वो क्या होगी, V upon four L. We क्या होगी, साउंड की स्पीड, और एल क्या है, लेंथ ऑफ एयर कॉलम। ये रेजोनेंस कर रहा है, ठीक। अब कह रहा है कि यहाँ पर जो ये सोर्स है, इस सोर्स को हम लोग 2 मीटर पर सेकंड से मूव करा रहे हैं। तो सोर्स को अगर 2 मीटर पर सेकंड से मूव करा रहे हैं तो डॉपलर इफेक्ट के कारण से, डॉपलर इफेक्ट के कारण से फ्रीक्वेंसी बदल जाएगी, फ्रीक्वेंसी घट जाएगी। दूर जा रहा है तो फ्रीक्वेंसी घटेगी और फ्रीक्वेंसी घटेगी तो हमें लेंथ को बढ़ाना पड़ेगा। तो लेंथ बढ़ा दिया, लेंथ हमने बढ़ा दिया, लेंथ हमने बढ़ा के मान लो पहले लेंथ एल वन थी, अब वो लेंथ हमने एल टू कर दी। तो अब जो फ्रीक्वेंसी होगी वो न्यू इक्वल्स टू क्या होगा, V upon four L two, V upon four L two होगा। और न्यू जो होगा ये न्यू डॉपलर इफेक्ट, इस, इस न्यू में डॉपलर इफेक्ट वाली फ्रीक्वेंसी है, तो डॉपलर इफेक्ट वाली फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, इसको पहले डिवाइड कर दूं मैं, इसको मैं डिवाइड कर दूं तो न्यू अपॉन न्यू नॉट निकालना क्या हमें, ठीक है। तो डिवाइड कर दें तो nu upon nu naught is equals to क्या आएगा, L one upon L two. तो यहाँ से हमने L one upon L two निकल जाएगा। कैसे, रेजोनेंस के कारण, सॉरी डॉपलर इफेक्ट कारण से, डॉपलर इफेक्ट का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, nu equals to nu naught. Source की फ्रीक्वेंसी कितनी है, न्यू नॉट, लेकिन मूव कराने से यहाँ जो फ्रीक्वेंसी पहुंचेगी वो क्या पहुंचेगी, न्यू, तो न्यू इक्वल्स न्यू नॉट। याद है ना formula, V plus minus V S, sorry V plus minus V O, V plus minus V S. Observer, ये ऑब्जर्वर यहाँ पे कौन है, रेजोनेंस ट्यूब, वो तो रुका हुआ है, तो ऑब्जर्वर की तो स्पीड यहाँ पर कितनी है, जीरो। ऑब्जर्वर की तो यहाँ पर स्पीड कितनी है, जीरो, और सोर्स की स्पीड कितनी है, टू, अवे जा रहा है, अवे जा रहा है, इसलिए यहाँ पे कितना होगा, प्लस टू, ठीक है, ठीक है, nu equals to nu naught, जहाँ पे वी क्या है, साउंड की स्पीड, साउंड की स्पीड कितनी, थ्री ट्वेंटी, तो ऊपर कितना हुआ थ्री ट्वेंटी और नीचे कितना हुआ थ्री ट्वेंटी टू, थ्री ट्वेंटी और थ्री ट्वेंटी टू, तो यहाँ से nu upon nu naught, nu upon nu naught कितना हो गया, थ्री हंड्रेड अपॉन थ्री ट्वेंटी two, ये क्या हो गया, L one upon L two. समझ गए आप लोग? बस अब तुम्हें निकालना है कि कितना परसेंटेज लेंथ चेंज हुआ, तो परसेंटेज में लेंथ में जो चेंज होगा वो कितना होगा। पहले लेंथ क्या थी, एल वन, बाद में लेंथ कितनी हुई, एल टू, तो कितनी लंबाई बढ़ी, इतनी बढ़ी, तो परसेंटेज में कितना बढ़ा, इतना बढ़ा, इंटू हंड्रेड। ये हमारा क्या होगा, यही हमारा आंसर होगा। तो निकाल लेना, यहाँ से क्या आ जाएगा, L two upon L one minus one. इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ L two upon L one minus one into hundred. तो यहाँ से क्या आ गया, L two upon L one, इस L two upon L one को यहाँ पुट कर देना, निकल जाएगा कि कितना परसेंटेज चेंज करना पड़ा दोबारा रेजोनेंस लाने के लिए। ठीक है, देख लो तुम इसको। पहले रेजोनेंस एल वन लंबाई पे था, ये मूव किया डॉपलर इफेक्ट के कारण से, ऑब्जर्वर रुका है, सोर्स मूव कर रहा है, अवे मूव कर रहा है, तो यहाँ प्लस आएगा। ये सोर्स की फ्रीक्वेंसी, ये ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी, पहले इस फ्रीक्वेंसी पे रेजोनेंस हुआ, अब इस फ्रीक्वेंसी पे रेजोनेंस होने के कारण से लेंथ बढ़ गई, V upon four L two हो गया, इनको डिवाइड किया, ये आ गया। और यहाँ से न्यू अपॉन डॉपलर इफेक्ट से न्यू अपॉन न्यू नॉट की वैल्यू 300 अपॉन 322 आ गया। दिख रहा है कि एल टू ज़्यादा है और एल वन क्या है, कम, तो ये आ गया। और यहाँ से L two upon L one निकाल देना, पुट कर देना, निकल जाएगा परसेंटेज इंक्रीज इन लेंथ। ये हो गया। अब आज की क्लास का ये लास्ट क्वेश्चन, पेपर वन का, पेपर वन का ये लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है ये लास्ट क्वेश्चन देखो, एक सर्कुलर डिस्क है, एक सर्कुलर डिस्क है जिसकी रेडियस कैपिटल आर है, एक सर्कुलर डिस्क जिसकी रेडियस जो है वो कैपिटल आर है और इसका जो सिग्मा है, इसका सिग्मा आर पे डिपेंड कर रहा। प्लेट है, प्लेट, प्लेट पे वो चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं, उसका सिग्मा इस तरह से डिपेंड कर रहा। सिग्मा क्या है? चार्ज पर यूनिट एरिया, इसका सिग्मा इस तरीके से डिपेंड कर रहा, इस तरह से, ठीक है। तो पूछा है कि अगर एक स्फेयर लें, स्फेयर लें, ये तो डिस्क है, ये तो डिस्क है, अगर एक स्फेयर लें, स्फेयर लें जो पूरे डिस्क को, पूरे डिस्क को, ये डिस्क है और एक स्फेयर लिया जो पूरे डिस्क को एनक्लोज कर ले, तो जो इस स्फेयर से जो फ्लक्स पास करेगा उसका, उसकी वैल्यू कितनी है? फाई not. उसकी वैल्यू क्या है? Phi naught. फिर कह रहा है कि हमने एक और स्फेयर लिया, एक और स्फेयर लिया जो एक स्फेयर जो डिस्क के सिर्फ आर बाई फोर को इनक्लोज कर रहा है, एक स्फेयर जो पूरे डिस्क को इनक्लोज कर रहा, और एक और स्फेयर लिया जो सिर्फ डिस्क के आर बाई फोर रेडियस तक को ही एनक्लोज कर रहा, तो जो फ्लक्स है वो फाई है। पूरा इनक्लोज किया तो फाई नॉट है, आर बाई फोर इनक्लोज किया तो फाई है, ठीक है, ये फाई नॉट फाई। तो पूछा है कि इसका रेशियो कितना होगा, तो हमें पता है कि इसका फ्लक्स होगा इसके अंदर का charge upon epsilon zero, Gauss law से इसके अंदर का फ्लक्स इसके अंदर का चार्ज अपॉन एप्सिलॉन जीरो होगा, इसके अंदर का फ्लक्स इसके अंदर का चार्ज अपॉन एप्सिलॉन जीरो। मतलब फ्लक्स का रेशियो निकालना मतलब बेसिकली हमें क्या निकालना है कि चार्ज का रेशियो, चार्ज का रेशियो कितना है। तो हटाओ इन स्फेयर को, हटाओ इस स्फेयर को, हम लोग को बस चार्ज का रेशियो निकालना है। चलो ठीक है, हो जाएगा, बहुत सिंपल, ये सिंपल सा क्वेश्चन है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, आर डिस्टेंस दूर मैंने एक स्ट्रिप ली, ये स्ट्रिप सर्कुलर स्ट्रिप ली जिसकी रेडियस क्या है आर, और जिसकी ये विड्थ जो है, विड्थ ये डी आर है, रेडियस are है और विड्थ क्या है डी आर। इसका, इसका यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका सिग्मा, इस, इस स्ट्रिप में सिग्मा लगभग क्या होगा सेम, हाँ वन का सिग्मा और टू का सिग्मा तो एग्जैक्ट सेम होगा, क्योंकि सिग्मा किस पे डिपेंड कर रहा है आर पे। पॉइंट वन और पॉइंट टू का आर एग्जैक्ट सेम तो सिग्मा एग्जैक्ट सेम होगा, और टू का और थ्री का, ये पॉइंट टू और पॉइंट थ्री की दूरी लगभग सेम है तो सिग्मा लगभग क्या होगा सेम। जितनी ये स्ट्रिप दिख रही है, जितनी ये स्ट्रिप दिख रही, इस स्ट्रिप का सिग्मा लगभग सेम है, इतने स्ट्रिप का सिग्मा लगभग सेम। तो इसके लिए इस स्ट्रिप के अंदर जो चार्ज डी क्यू होगा उस डी क्यू की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, sigma into two pi R D R. इसके अंदर चार्ज होगा वो कितना होगा, sigma into two pi R D R, ठीक है। सिग्मा की value two pi sigma, sigma कितना है, sigma naught one minus R upon R, R D R.
Sigma two pi r d r, two pi को बाहर निकाला, ठीक है। अभी चार्ज को इंटीग्रेट कर देंगे, चार्ज को इंटीग्रेट कर देंगे तो two pi sigma naught constant है, बाहर आएगा, अंदर इंटीग्रेशन में क्या बचेगा, one minus r upon r r d r, और इसको इंटीग्रेट कर देंगे हम लोग जीरो से स्मॉल are तक, जीरो से स्मॉल are तक इंटीग्रेट कर देंगे। अगर तुम्हें पूरा चार्ज चाहिए, पूरा चार्ज, तो स्मॉल are की जगह क्या कर देना, कैपिटल आर। पूरे डिस्क का चार्ज चाहिए तो स्मॉल are की जगह क्या कर देना, कैपिटल आर। अगर तुम्हें सिर्फ आर बाई फोर, ठीक है, तो मान लो कि मुझे पूरा चार्ज चाहिए, पूरा चार्ज चाहिए, पूरे चार्ज को मैं क्यू नॉट बोल रहा, पूरे चार्ज को मैं क्यू नॉट बोल रहा, हम्म, क्यू नॉट, तो इसको मैं इंटीग्रेट कर दूंगा two pi sigma naught zero से capital R one minus r upon r into r d r. या तो तुम इसको इंटीग्रेट कर देना और जहाँ स्मॉल are है वहाँ क्या रख देना, कैपिटल आर, तो भी हो जाएगा। और मुझे आर बाई फोर में चार्ज चाहिए, मुझे सिर्फ चाहिए कि इस आर बाई फोर के अंदर, यहाँ से यहाँ तक आर बाई फोर के अंदर कितना चार्ज है, मुझे बस इतना चार्ज चाहिए। इस I R by four के चार्ज को मैं क्यू बोल रहा हूँ, तो ये कितना होगा, टू पाई सिग्मा नॉट, इसको इंटीग्रेट कर लेंगे जीरो से लेके आर बाई फोर तक, one minus r by r r d r, इसको इंटीग्रेट कर लिया। तो इस तरह से ये फुल डिस्क का चार्ज आ गया और ये आर बाई फोर का चार्ज आया। तो वो स्फेयर जिसके अंदर पूरा डिस्क है उसका फ्लक्स होगा, उसका जो फ्लक्स होगा वो क्या होगा, Q naught upon epsilon zero. जिसके अंदर पूरा डिस्क है उसका फ्लक्स होगा, पूरा चार्ज, पूरा चार्ज कितना है, Q naught upon epsilon zero. और इसकी, इस, इस आर बाई फोर के अंदर वो स्फेयर जिसके अंदर सिर्फ क्या हो, आर बाई फोर, उसका जो फ्लक्स होगा इस आर बाई फोर का charge upon epsilon zero, divide कर देना, एप्सिलॉन जीरो कैंसिल, जो रेशियो क्यू नॉट और क्यू का होगा वही रेशियो इन दोनों फ्लक्स का होगा, इंटीग्रेट कर लेना जो भी आंसर आए, ठीक है। तो ये हमारा पेपर वन जो है वो कंप्लीट हुआ, पेपर वन कंप्लीट हुआ, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत, एक बार थोड़ा देखते हैं कौन कौन सा क्वेश्चन इजी था। ये क्वेश्चन काफ़ी इजी था, ठीक है, इसमें कुछ कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन बहुत इजी था, सेवनटीन इजी क्वेश्चन था, सिक्सटीन इजी क्वेश्चन था, ठीक है। ये एवरेज क्वेश्चन था, इसमें गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा थे। गलती होने के चांसेस ये कि हम लोग ये पढ़ना भूल जाएं कि इनिशियल लेंथ जो है वो जीरो है, नेग्लिजिबल है। अगर वो ध्यान नहीं दिए तो तुम अटक, अटके रहोगे, तुम क्वेश्चन में आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस क्वेश्चन का। बाकी एवरेज क्वेश्चन की कैटेगरी में लाऊंगा।
ठीक है, और गलती होने के चांसेस इस क्वेश्चन में ज़्यादा हैं। ये तो इजी क्वेश्चन था, ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन था, ये मूव कराने वाला। तो सॉल्यूशन जल्दी आ गया, लेकिन थोड़ा हम सोच पाए कि काइनेटिक स्टैटिक, काइनेटिक भी बढ़ रहा है तो स्टैटिक भी बढ़ रहा है, तो ये एक अच्छी क्वेश्चन की कैटेगरी में था, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है। आ, ये थोड़ा सा एवरेज क्वेश्चन कहूँगा मैं इसमें, ठीक है, इसमें भाई सोच पाए इस तरह से। अगर तुम देखो देखने में बड़ा क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन तुम अगर step wise step wise step wise तुम करते जाओगे तो इतना टफ क्वेश्चन नहीं है, तो एवरेज क्वेश्चन की कैटेगरी में है ये, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें हम लोग सोच पाए इस तरह से कि, और मैंने जितना सिंपल तरीके से सॉल्व करना चाहा उतने सिंपल तरीके से मैंने सॉल्व करने की कोशिश की है यहाँ पर ई टू ई वन, तो ये अच्छे क्वेश्चन कैटेगरी में आएगा, ठीक है। ये तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, प्रोजेक्टाइल मोशन वाला क्वेश्चन, प्रोजेक्टाइल मोशन क्वेश्चन, ये डायमेंशन एनालिसिस हो सकता है कि आपको टाइम लग जाए सॉल्व करने में, लेकिन ये इजी क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर नाइन, ये भी बहुत इजी क्वेश्चन था, ये पावर रेडिएट करने वाला आंख पे ही सब, ये इजी है, ठीक है, ये भी इजी क्वेश्चन था। तो कैलकुलेशन हो सकता है लंबा हो इसका कैलकुलेशन, जो हमारा बोर्स, बोर्स मॉडल वगैरह कॉन्सेप्ट पे निकालना था, ये भी ठीक ठाक क्वेश्चन था। ये इजी था, लेकिन इसमें आपको सोचना पड़ेगा इस तरह से। ये भी इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर फोर, इस टाइप क्वेश्चन हम लोग क्लास में कर चुके हैं, ठीक है। बस हमने जो क्लास में किया था उसमें टॉप पे रखा था कि अगर सिलेंडर पचास गया तो स्केल कितना जाएगा हंड्रेड टॉप पे, लेकिन यहाँ पे रखने पे सिर्फ कितना गया सेवेंटी फाइव, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर टू सोच पाना, ये अच्छे क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर टू ये भी ठीक ठाक क्वेश्चन था, एवरेज क्वेश्चन था ये। तो कुल मिला के आ, पेपर वन तो मैं कहूँगा कि एवरेज ही पेपर था ये, ठीक है। वो अलग बात है कि आपने एग्जाम में कितना प्रेशर फील किया उस पर डिपेंड करता है कि आपने कैसे सॉल्व किया। बस एवरेज कैटेगरी का ये पेपर था, पेपर वन, ठीक है। फिर तो ये वीडियो हमारा कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगा आ, paper two का, ठीक है। तो अभी ये ख़त्म करते हैं हम लोग। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक।